हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. और एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी m laxmikanth भारत के संविधान और राज व्यवस्था के इस इकहत्तरवें session में। सेवेंटी फर्स्ट session है आज हमारा, सत्तर session हमारे हो चुके हैं और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण संवैधानिक संस्था के बारे में। जी हाँ, ये संस्था भारत के संविधान के द्वारा बनाई गई संस्थाओं में अपना एक अलग महत्व और प्रभाव रखती है। इस संस्था के बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा और ये हम सभी भारतवासियों के जो खून पसीने की कमाई है, जो मेहनत की कमाई है, उसके हर एक पैसे को सही जगह खर्च किया जाना, सही रूप से उपयोग किया जाना सुनिश्चित करती है। ये संस्था है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की। जी हाँ, आप सभी लोगों ने सीएजी का नाम तो सुना होगा। इस संविधान के भाग पांच में चार अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद 148, 149, 150 और 151। इन चार अनुच्छेदों में आपको सीएजी से जुड़े हुए प्रावधान मिलेंगे। Comptroller and auditor general of India, ये पद इतना महत्वपूर्ण है कि भारत में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको इस संविधान के द्वारा सृजित सारे महत्वपूर्ण पदों में सबसे ज्यादा महत्व दिया, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट माना है। तो आखिर ये है क्या सीएजी, या जिसे कैग बोला जाता है, कई बार शॉर्ट में कैग कहते हैं। तो कैग क्या होता है, कैग क्या करता है, कैग की क्या भूमिका है, या कैग का हमारे लिए क्या महत्व है और इसकी क्या-क्या आलोचनाएं हैं। बहुत कुछ है आज के session में आपके साथ डिस्कस करने के लिए। पूरे session को लास्ट तक देखिएगा तो आपको आज सीएजी का चैप्टर, सीएजी का कॉन्सेप्ट एक बार में ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे पुराने सेशंस में हमने एक एक चीज को अच्छे से क्लियर किया है, वैसे ही आज सीएजी भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो सीएजी को हम लोग पढ़ेंगे। सीएजी एक संवैधानिक पद है और सबसे बड़ी बात एक स्वतंत्र संस्था है। सीएजी न कार्यपालिका में आता है, न विधायिका में आता है, न न्यायपालिका में आता है। अद्भुत है ये संस्था और बड़ा ही अद्वितीय है इसका काम। इसी के साथ मैं आपको सीएजी को शुरू करने से पहले बता दूं कि एक छोटा सा टॉपिक और है और वो है चैप्टर नंबर 50, अध्याय 50, जिसमें भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए एक विशेष अधिकारी की व्यवस्था है। थोड़ा बहुत उसके बारे में जानेंगे क्योंकि आपको कम से कम पता होना चाहिए कि भारत में ऐसा भी कोई पद होता है जो कि भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए बनाए गए। क्योंकि इस देश में हमारे दिमाग में जब अल्पसंख्यक शब्द आता है तो हमेशा हमें लगता है कि अल्पसंख्यक मतलब धार्मिक अल्पसंख्यक, ऐसे लोग जिनकी संख्या धार्मिक रूप से कम है हम उन्हें अल्पसंख्यक कहते हैं। पर अल्पसंख्यक सिर्फ धार्मिक नहीं है, अल्पसंख्यक धार्मिक के अलावा भाषाई भी है। कई सारे लोग भारत में कुछ खास भाषाओं को बोलने वाले हैं, बहुत कम लोग हैं, इन्हें भाषाई अल्पसंख्यक कहते हैं। इनके संरक्षण के लिए भी भारत के संविधान में कई प्रावधान है, जैसे अनुच्छेद 29 का मौलिक अधिकार देखिएगा, 30 का मौलिक अधिकार देखिएगा, ठीक है। तो हम बात करेंगे संविधान के अनुच्छेद 350 ख 350 बी, इसके बारे में भी बात करेंगे, भाषाई अल्पसंख्यकों के विशेष अधिकारी के बारे में, और फिर हम लोग चलेंगे हमारे मेन टॉपिक की तरफ जो है सीएजी का, कैग का। आवाज सभी को ठीक से आ रही है? आप सभी को मेरी आवाज ठीक से सुनाई दे रही है? Am I audible? चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के session की। सबसे पहले अनअकैडमी की इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग platform है और आप में से कोई भी Subscription लेके इंडिया के टॉप एडुकेटर से, बेस्ट एडुकेटर से घर बैठे पढ़ सकता है, अपनी पूरी तैयारी कर सकता है, प्रीलिम्स की, मेंस की, ऑप्शनल की, इंटरव्यू की, सबकी तैयारी कर सकता है। इसके लिए आपके पास कई सारे ऑप्शन हैं। एक तो आप जीएस प्लस ऑप्शनल का Subscription ले सकते हैं, नॉर्मल या आइकॉनिक, या आप चाहे तो कॉम्बो Subscription भी ले सकते हैं, जीएस या ऑप्शनल का कॉम्बो Subscription भी लिया जा सकता है। और अभी अनअकैडमी आपको एक बहुत बढ़िया ऑफर दे रहा है, और वो ऑफर है कि अगर आप एक साल का Subscription लेते हैं तो आपको छह महीने का फ्री मिलेगा, ठीक है, डेढ़ साल के साथ छह महीने का फ्री, एक साल के साथ तीन महीने का फ्री, और दो साल या तीन साल का Subscription अगर आप लेते हैं तो आपको एक साल का Subscription फ्री मिल रहा है। ये ऑफर वैलिड है आठ जुलाई तक, आज छह तारीख है, परसों ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो इसका अगर फायदा उठाना चाहें तो जल्दी से सीके लाइव रेफरल कोड को अप्लाई करें और अपना Subscription लें। इससे क्या होगा, इससे दो फायदे, एक तो आपको टेन परसेंट तक डिस्काउंट मिल जाएगा, दूसरा आपको कुछ समय एक्सटेंशन मिलेगा। जैसे मैंने कहा कि एक साल के साथ तीन महीने का, डेढ़ साल के साथ छह महीने का साथ, दो साल और तीन साल के साथ एक महीने का Subscription आपको पूरी तरह से फ्री मिलेगा। फिर आपके पास लोन फैसिलिटी भी है, आप अगर इस रेफरल कोड को अप्लाई करेंगे तो आप लोन ले सकते हैं और लोन के थ्रू अपने Subscription पूरा कर सकते हैं। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आए लोन को लेकर, आप जानना चाहते हैं कि हमें लोन कैसे मिलेगा, क्या हम लोन ले सकते हैं, पे कैसे करना पड़ेगा, इस सब के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। किसी भी तरह की Subscription इंक्वायरी के लिए आप मेरा रेफरल कोड सी के लाइव यूज करें और इस नंबर पर कॉल करें। इस नंबर पर कॉल करके आपको पूरा पूरा के पूरा गाइडेंस दिया जाएगा, पूरा के पूरा हेल्प आपको किया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो हम पढ़ने वाले हैं भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी। चैप्टर नंबर 48 पिछली बार हो गया था और मैंने आपसे कहा था कि अनुसूचित जनजाति आयोग मैंने आपको उसी में पढ़ा दिया था। अनुसूचित जाति आयोग की तरह अनुसूचित जनजाति आयोग भी है अनुच्छेद 338 क में, और ये हमारा हो चुका है। आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 50 और वो है भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए अधिकारी। इसके बाद सीएजी की तरफ चलेंगे। पहली बात तो ये है कि क्या होता है, आपको समझ में आ गया होगा ना कि भारत में कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि भाषाई रूप से अल्पसंख्यक हैं, मतलब उन भाषाओं को बोलने वाले लोगों की संख्या बहुत कम है। तो हमारी संस्कृति आपको पता ही है ना कि भारत में कितनी विविधता है, और हमारा संविधान इस मामले में अद्वितीय है कि ये हर एक वर्ग को संरक्षण देता है, चाहे वो भाषाई रूप से अल्पसंख्यक हो, धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक हो, किसी लिपि को लेकर अल्पसंख्यक हो। जैसे अनुच्छेद 29 आपने पढ़ा होगा कि किसी वर्ग की अगर अपनी कोई खास भाषा है, लिपि है, संस्कृति है, तो उसे उसको बनाए रखने का अधिकार है, ये फंडामेंटल राइट है और ये अनुच्छेद 29 में है। तो हम बात करें भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी की, तो ये है संवैधानिक उपबंध। क्या क्या संवैधानिक उपबंध है? सबसे पहले तो देखो, मूल रूप में जब ये संविधान बना था ना, तो मैं आपको बता दूं कि संविधान बना था तब संविधान में ऐसा कुछ था ही नहीं। हमारे संविधान में भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए कोई प्रावधान नहीं किया गया था, ये हमने बाद में ऐड किया। कब किया? आप सभी ने एक आयोग का नाम सुना होगा जिसे फजल अली आयोग कहते हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण आयोग आप लोग पढ़ते होंगे, आई थिंक आपको पूरा याद होगा। ये बात 1953 की है, जब भारत में भाषा के आधार पर गठन की मांग बहुत ज्यादा थी। कई राज्य कह रहे थे कि हमें भाषा के आधार पर अलग राज्य दे दो। तो ऐसी स्थिति में भारत में आपने धर कमीशन सुना होगा, जेवीपी कमेटी सुनी होगी, उसी के बाद में आया था एक आयोग जिसके अध्यक्ष थे फजल अली। इस आयोग में दो लोग और थे, हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर। तो ये जो आयोग था ना, इसे भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग के नाम से जाना जाता है। और आप सभी लोगों को ये बात तो पता ही होगी कि राज्य पुनर्गठन आयोग ने ये सिफारिश की थी कि भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जा सकता है। ठीक है, तो भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की इसने बात की और भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग के लिए विशेष अधिकारी की भी इसने सिफारिश की। इसी फजल अली आयोग की सिफारिश के आधार पर 1956 में एक संविधान संशोधन होता है जिसे आप सभी लोग सातवां संविधान संशोधन कहते हैं।
भारत के इतिहास में जितनी भी महत्वपूर्ण संविधान संशोधन है ना, उसमें सातवें संविधान संशोधन का अपना महत्व है। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारत में बहुत कुछ हुआ था। इसी संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा इस संविधान के भाग सत्रह में, कौन सा भाग? संविधान के भाग सत्रह में एक अनुच्छेद जोड़ा गया 350 ख 350 बी। और ये आपको याद रखना है कि भाषाई रूप से अल्पसंख्यक लोगों के लिए कुछ भी बहुत ज्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है। जैसे महिलाओं के लिए महिला आयोग, जैसे अनुसूचित जाति के लिए जाति आयोग, जनजाति के लिए जनजाति आयोग, पिछड़ा वर्ग के लिए पिछड़ा वर्ग आयोग, अल्पसंख्यकों के लिए अल्पसंख्यक आयोग, वैसे ही भाषाई रूप से अल्पसंख्यक लोगों के लिए अपना एक अधिकारी। आ गया समझ में? ठीक है, तो ये 350 बी में आपको मिलेगा। तो अब हमें पढ़ना है संविधान के अनुच्छेद 350 ख आखिर है क्या। कई सारे बच्चों के लिए तो ये पहली बार होगा कि वो संविधान के इस अनुच्छेद से मुखातिब हो रहे हैं। ईमानदारी से बताइएगा, आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं कि जो पहली बार इस अनुच्छेद से रूबरू हो रहे हैं, मतलब जिन्होंने कभी इस अनुच्छेद को नहीं पढ़ा। मुझे मालूम है बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ते, कुछ वाकई में जो सीरियस होते हैं ना, जो वाकई बहुत अच्छे से तैयारी करते हैं, उनमें से कुछ बच्चे होंगे बिरले जिन्होंने यह अनुच्छेद कभी देखा होगा, नहीं तो आमतौर पर बच्चे इस, इन गलियों में जाते ही नहीं। ठीक है, तो इस अनुच्छेद में क्या लिखा है देखो, भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए एक विशेष अधिकारी होगा और उस अधिकारी की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। क्या मुझे आपको यह समझाने की जरूरत है? बताइए। एक अधिकारी होगा जो भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए काम करेगा और उस अधिकारी की नियुक्ति कौन करेगा? जिस, जित अभी तक जित, जिसने की सबकी, जाति आयोग की जो कर रहा है, जनजाति आयोग की जो कर रहा है, मानव अधिकार आयोग की कर रहा है, वही भारत के राष्ट्रपति द्वारा। इसको रटने की जरूरत नहीं है। अब ये करेगा क्या? इस अधिकारी का कर्तव्य क्या होगा? इस अधिकारी का कर्तव्य है कि वो संविधान के अधीन जो भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग है उनके लिए हमने जो कुछ प्रावधान किए हैं, उनके रक्षोपाय के लिए या उनके संरक्षण के लिए हमने जो उपाय किए हैं, उनसे संबंधित विषयों का अन्वेषण करेगा, बस जांच पड़ताल करेगा। भाई मान लो मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं कि मैं एक भाषाई अल्पसंख्यक हूं, समझो आप, ठीक है, मेरी भाषा बोलने वाले लोग इस भारत में बहुत कम है, तो मैं भाषाई अल्पसंख्यक हो गया। अब मैं भाषाई अल्पसंख्यक हूं, लेकिन मुझे मेरे किसी अधिकार से रोका जा रहा है जो मुझे भाषाई अल्पसंख्यक होने के नाते संविधान ने दिया है। कहां जाऊं?
बताओ आप लोग, क्या मैं अनुसूचित जाति आयोग के पास जाऊं, जनजाति आयोग के पास जाऊं, मानवाधिकार आयोग के पास जाऊं? तो मेरे पास भी तो एक व्यक्ति, एक अधिकारी होना चाहिए ना जो मेरी मेरी शिकायत सुने, मेरी बात सुने। तो मेरे लिए एक व्यवस्था कर दी गई कि भाई आपकी अगर कोई भाषाई अल्पसंख्यकों की कोई शिकायत है, आपके अधिकारों से जुड़ा कोई मामला है, जाओ इसके पास, ये जांच करेगा, ये सुनेगा आपकी बात। आ रहा है समझ में? वो राष्ट्रपति को ऐसे सभी मामलों की रिपोर्ट करेगा जिनमें राष्ट्रपति प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप कर सकता है। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे बच्चे, मैंने आपसे पूछा था ना कि हम क्या पढ़ें क्या पढ़ें, तो मेरे पास एक प्रस्ताव है कि m laxmikanth को खत्म करने के बाद हमें क्या पढ़ना है। अगर आप एग्री हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप पढ़ना चाहते हैं कि नहीं। तो मैं आपको for the very first time YouTube पर गवर्नेंस पढ़ाने वाला हूं। हमारे इस यूपीएससी के मेंस के पेपर टू में कुछ टॉपिक्स गवर्नेंस से भी जुड़े हुए हैं, लेकिन गवर्नेंस पढ़ाते नहीं है कोई और ना ही बच्चे इसको पढ़ पाते हैं। तो ये एक ऐसी चीज है जो अभी तक बहुत सारे बच्चों के लिए अनछुआ पहलू है। तो मैं स्टार्ट करने वाला हूं गवर्नेंस। गवर्नेंस को स्टार्ट करने का क्या फायदा होगा कि आपका पेपर टू कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, पॉलिटी मैंने आपको पढ़ा दिया, गवर्नेंस में आपको पढ़ा दूंगा उसमें, तो आपका जीएस का पेपर टू जो है वो पूरा के पूरा कंप्लीट हो जाएगा, है ना। आपको क्योंकि गवर्नेंस कोई नॉर्मली नहीं पढ़ाते हैं, तो हम ये चाहते हैं कि आप लोगों का गवर्नेंस वाला पोर्शन अब इसके बाद में हो जाएगा ना, फिर आईआर और कर देंगे तो पूरा पेपर टू कंप्लीट। चलिए, तो जिस दिन Laxmikanth खत्म होगा ना, जिस दिन Laxmikanth हमारा एंड होगा उसके अगले दिन से मैं स्टार्ट कर दूंगा गवर्नेंस। ओके, अगर आप लोग रेडी हैं, आप लोग अगर एग्री हैं तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप लोग एग्री हैं कि नहीं है। चलिए, तो राष्ट्रपति को क्या करेगा, ऐसे सभी मामलों में रिपोर्ट करेगा जिनमें राष्ट्रपति प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप कर सकता है। मतलब ऐसे कोई भी भाषाई अल्पसंख्यकों से जुड़े हुए मामले जिनमें राष्ट्रपति हस्तक्षेप कर सकते हैं, उन मामलों की रिपोर्ट करेगा। फिर राष्ट्रपति ऐसे सभी रिपोर्ट को, प्रतिवेदन को संसद के समक्ष रखवाएगा और राज्यों की सरकार को भी भिजवाएगा। तो ये क्या करेगा, भाषाई अल्पसंख्यकों के मामले में जांच पड़ताल करेगा, अपनी वार्षिक रिपोर्ट तैयार करेगा और ये राष्ट्रपति को भेजेगा और राष्ट्रपति उसे संसद में और राज्यों की विधानसभाओं में प्रस्तुत करवाएंगे। That's it. यहां यह ध्यान देने योग्य है कि संविधान भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग के इस अधिकारी की योग्यता, सेवा शर्त, कार्यकाल, वेतन भत्ते के संबंध में कोई उल्लेख नहीं करता है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी चाहिए, बात पता होनी चाहिए कि भारत के संविधान में ठीक है, आपको भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग के लिए सिर्फ ये मिलेगा कि एक अधिकारी होगा, नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, इसकी योग्यता क्या होगी, इसका कार्यकाल क्या होगा, सेवा की शर्तें क्या होंगी, कुछ भी नहीं बताया गया है। समझ गए मेरी बात? भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग के अधिकारी की योग्यता, सेवा शर्तें, कार्यकाल, वेतन भत्तों के बारे में संविधान कुछ नहीं कहता है। तो भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग के लिए विशेष अधिकारी आप समझ गए। अब भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए आयुक्त भी है। इस संविधान के अनुच्छेद 350 ख के अनुसार उन्नीस सौ सत्तावन में भाषाई अल्पसंख्यकों के विशेष अधिकारी के कार्यालय की स्थापना की गई। तो पहली बार 1957 में भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक ऑफिस भी बन गया, एक कार्यालय भी बन गया, और इस अधिकारी को भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए आयुक्त का नाम दिया गया, इसे कमिश्नर कहा गया। तो जो व्यक्ति भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी का काम करता है ना, उसे कमिश्नर कहते हैं, कमिश्नर ऑफ लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए जो आयुक्त है, जो कमिश्नर है, वही ये अधिकारी है। इस आयुक्त का मुख्यालय आपसे पूछा जा सकता है। इस आयुक्त का मुख्यालय इलाहाबाद में है, आजकल ये प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, है ना। तो उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में, उत्तर प्रदेश, ये क्योंकि बहुत बच्चों को क्या लगता है ना कि भारत के सारे बड़े पदों का मुख्यालय दिल्ली में है, तो ऐसी चीजें जो दिल्ली के बाहर हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि दुनिया दिल्ली के बाहर भी बसती है थोड़ी। तो भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए जो ये मुख्यालय है आयुक्त का, ये उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में प्रयागराज में है, और बेलगांव कर्नाटक में, तमिलनाडु के चेन्नई में और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में इसके तीन क्षेत्रीय कार्यालय हैं। फैक्चुअली आप ये चीज याद रख सकते हो। इलाहाबाद में क्या है? इलाहाबाद में तो इसका मुख्यालय है, इसके रीजनल ऑफिस भी है, एक पूर्व में कलकत्ता में है, एक नीचे दक्षिण में चेन्नई तमिलनाडु में मिलेगा, और कर्नाटक में है एक बेलगांव में। तो इस तरीके से तीन क्षेत्रीय कार्यालय भी इस आयुक्त के हैं। और हर एक क्षेत्रीय कार्यालय का जो प्रमुख होता है ना, वो डेप्यूटी कमिश्नर होता है, असिस्टेंट कमिश्नर। समझ गए? समझ में आया पूरी बात? पूरे देश के भाषाई अल्पसंख्यकों के अधिकारों के संरक्षण के लिए ये संविधान अनुच्छेद 350 ख के अनुसार एक अधिकारी की व्यवस्था करता है। हमने ऐसा ही एक अधिकारी नियुक्त किया है जिसे भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए आयुक्त कहा जाता है। इस आयुक्त का मुख्यालय भारत में उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में है और उसकी सहायता के लिए, क्योंकि अकेला तो पूरा देश नहीं संभाल सकता, उसकी सहायता के लिए तीन ऑफिस और बनाए गए हैं, तीन शाखाएं हैं, कलकत्ता में, चेन्नई में, बेलगांव कर्नाटक में। और हर एक शाखा का, ब्रांच का जो प्रमुख होता है वो कहलाता है असिस्टेंट कमिश्नर। वो कमिश्नर है जो प्रयागराज में है और यह तीनों असिस्टेंट कमिश्नर है। आ गया समझ में?
है ना। तो ये क्षेत्रीय कार्यालय के, हर एक क्षेत्रीय कार्यालय के जो है असिस्टेंट कमिश्नर होते हैं। फिर आयुक्त को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए एक उपायुक्त होता है प्रयागराज में, सहायक आयुक्त होते हैं मतलब डेप्यूटी कमिश्नर होते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर होते हैं। इस संदर्भ में राज्य सरकारों के साथ आयोग समन्वय स्थापित करता है। केंद्रीय स्तर पर आयुक्त किसके अंडर में काम करता है, ये और आपको पूछ ध्यान रखना है कि भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए जिस आयुक्त की बात हम कर रहे हैं, क्या आप जानते हैं ये आयुक्त किस मंत्रालय के अंडर में काम करता है, किस जो है विभाग के अंडर में काम करता है? अल्पसंख्यक मामलों का जो मंत्रालय है ना भारत में, माइनॉरिटीज वाला, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के अधीन ये काम करता है भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग का आयुक्त। ये और ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है, ये और ध्यान रख लेना कि किसके अंडर में काम करता है, किसके अधीन आता है। आयुक्त अपने कामों का वार्षिक प्रतिवेदन देता है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के माध्यम से भारत के राष्ट्रपति को। तो ये अपना जो वार्षिक प्रतिवेदन है, रिपोर्ट है ना, वो तो राष्ट्रपति को देता है, पर वो देता है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के द्वारा, माध्यम से। फिर आयुक्त के कार्य और उद्देश्य आपको बताने की जरूरत नहीं है, नाम से ही समझ में आ जाएगा भाई भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए काम कर रहा है। तो सीधी सी बात है कि भाषाई अल्पसंख्यकों को संविधान में जो सुरक्षा दी गई है, जैसे मैंने आपको बताया ना क्या क्या है, अनुच्छेद 29 में आप देखोगे कि भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए मौलिक अधिकार है, ठीक है। फिर अनुच्छेद 30 में आप देखो अपनी रुचि के शिक्षण संस्थानों को स्थापित करने का अधिकार भी है। तो अल्पसंख्यकों को प्रदान की गई सुरक्षा से संबंधित मामलों पर रिसर्च करता है, अनुसंधान करता है। इस वर्ग को प्रदान की गई संवैधानिक और राष्ट्रीय सहमति प्राप्त सुरक्षा के कार्यान्वयन की स्थिति पर भारत के राष्ट्रपति को प्रतिवेदन या रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। फिर सुरक्षाओं के कार्यान्वयन को प्रश्नावलियों, दौर, सम्मेलन, संगोष्ठी और बैठक समीक्षा के माध्यम से सुनता है। मतलब जो जो भी उनको अधिकार दिए गए हैं उससे जुड़े हुए मामलों पर बैठकें आयोजित करता है, सम्मेलन करवाता है, संगोष्ठी करवाता है, ठीक है, और प्रश्नोत्तर करता है लोगों से कि कहाँ क्या दिक्कत है या नहीं है। तो ये सारी चीजें जो है इसके काम में आती है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि एक ऐसा भारत बनाना जो समावेशी हो, जिसमें सभी वर्ग का विकास हो। समावेशी विकास और राष्ट्रीय अखंडता के लिए भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए समान अवसर की व्यवस्था करना।
क्योंकि भारत में भाषाई अल्पसंख्यक वर्ग भी तो अल्पसंख्यक में ही आते हैं ना, तो कहीं ना कहीं उनके मन में भी एक डर हो सकता है कि हमें बाकी लोगों की तरह अवसर मिलेंगे कि नहीं, हमें हिंदी नहीं आती जो भारत का एक बहुत बड़ा वर्ग बोलता है, अंग्रेजी नहीं आती, और भी कई सारी भाषाएं भारत की जो हमें नहीं आती, तो हमें बराबर मौके मिलेंगे कि नहीं। तो उनके लिए समान अवसर की व्यवस्था करना, उपलब्ध कराना, ये इसका उद्देश्य है, ताकि एक समावेशी विकास और राष्ट्रीय अखंडता सुनिश्चित हो सके। फिर भाषाई अल्पसंख्यकों के बीच उनके उपलब्ध सुरक्षा के संबंध में जागरूकता पैदा करना, और इस संविधान में जो उनको सुरक्षा दी गई है, जो उनके लिए व्यवस्था की गई है, उसको सुनिश्चित करने का काम भी ये करता है, और साथ-साथ शिकायतों का निवारण करता है। जो भी शिकायतें इसको प्राप्त होती है इनके मामले में, उनकी ये शिकायतों को सुनता है। चलिए, तो ये हो गया चैप्टर 50 कंप्लीट। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? बहुत आसान सा चैप्टर था, एक साधारण सा चैप्टर था, लेकिन बस पता होना चाहिए। मैं चाहता तो ये स्किप भी कर सकता था, लेकिन मैंने स्किप इसलिए नहीं किया क्योंकि बहुत सारे बच्चे पढ़ते ही नहीं है। भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी के बारे में उन्हें कुछ पता ही नहीं है, और अगर मैं छोड़ देता तो शायद बहुत सारे बच्चे और भी छोड़ देते। कम से कम इसी बहाने हमें पता तो चल गया कि ऐसा कुछ भी संविधान में है। अगला चैप्टर जो हमें पढ़ना है यह है आज का हमारा मेन टॉपिक, और यह है चैप्टर नंबर 51, आपका Laxmikanth के पुस्तक का अध्याय 51। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये इंपॉर्टेंट जो है ना वो है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक से जुड़ा हुआ मामला है, जिसे आप controller and auditor general of India कहते हैं। यकीन मानिएगा, मेरी बात जरा ध्यान से सुनना, इतने साल हो गए मुझे पढ़ाते पढ़ाते, और मेरा ये व्यक्तिगत अनुभव है कि बच्चों से जब पूछो ना सीएजी के बारे में, तो वो बताते हैं कि सीएजी सर 148 से 151 तक है, सीएजी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, सीएजी का कार्यकाल 6 साल या 65 साल होता है, ये तो उन्हें पता है। लेकिन आज भी 75% बच्चों को ये नहीं पता कि सीएजी का काम क्या है, एक्चुअल में सीएजी क्या करता है, क्योंकि उन्हें यही पता नहीं कि ऑडिट क्या होता है। जब तक आपको ये पता नहीं होगा कि ऑडिट करने का मतलब क्या होता है, तब तक आप सीएजी को कैसे समझोगे। हाँ, हो सकता है कि आप में से कुछ कॉमर्स बैकग्राउंड के लोग हो। जो कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए अकाउंट एंड ऑडिट ये सब एक नॉर्मल चीजें हैं और वो करते हैं, उन्हें पता भी होता है। लेकिन बहुत सारे बच्चों के साथ तो ये समस्या है कि उनको सीएजी क्या करता है ये कभी समझ में ही नहीं आता। पर किसको कहें, दिल के दर्द को बयां करें तो कहाँ करें, क्योंकि फिर लोग हंसने लगेंगे, फिर तुमने पढ़ा क्या है।
तो सीएजी क्या करता है उसको समझने से पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि ऑडिट क्या होता है, और ऑडिट अगर आप समझ जाओगे तो सीएजी का काम आपको समझ में आ जाएगा कि कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो हम लोग थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लें, फिर इसके बारे में बात करेंगे। इस संविधान में अनुच्छेद 148, कौन सा भाग? भाग 5, एक पद की व्यवस्था की गई है जिसे नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कहा जाता है। इस पद की खासियत यह है कि एक स्वतंत्र पद है, ठीक है, पूरी तरह से स्वतंत्र है। संक्षेप में महालेखा परीक्षक कहा गया है और ये भारतीय लेखा परीक्षण और लेखा विभाग का मुखिया होता है। चलो, ये तो आप समझ गए कि ये आपको कहां मिलेगा, किस जगह मिलेगा। लेकिन इस पद को कहा जाता है भारत में लोक वित्त का संरक्षक। जानते हैं ऐसा क्यों कहा जाता है लोक वित्त का संरक्षक? लोक वित्त का संरक्षक कहने के पीछे कारण क्या है, या लोक वित्त के संरक्षक का मतलब क्या, guardian of the public purse क्यों कहा जाता है सीएजी को? साथ साथ देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक होता है और इसका नियंत्रण आपको राज्य और केंद्र दोनों स्तरों पर दिखाई देगा। चलिए अब हम शुरू करते हैं कि सीएजी को इतना महत्व क्यों दिया जाता है। इतना कभी-कभी कुछ पद को बड़ा महत्व दिया जाता है तो हमें समझ में नहीं आता कि इतना महत्व क्यों दिया जाता है। समझाते हैं आपको कि इसका कारण क्या है। आप सभी एक बात तो जानते हैं कि हमसे सरकार जो पैसा लेती है वो सब टैक्स के माध्यम से लेती है। आपसे सरकार इनकम टैक्स लेती है, हमें देना पड़ता है क्योंकि कानून है, आप मना नहीं कर सकते। हमसे सरकार जीएसटी वसूल करती है, हमें जीएसटी पे करना पड़ता है क्योंकि कानून है, नहीं तो जेल हो जाए, सजा हो जाए, दंड हो जाए। आप दुनिया भर का टैक्स सरकार को देते हो। ये सारा पैसा कहाँ जाता है? ये सारा पैसा जाता है भारत के खजाने में, जिसे हम संचित निधि कहते हैं। ये आपको पता है, एकदम बेसिक से समझो। आपने सरकार को टैक्स दिया, सरकार चाहे वो केंद्र की हो चाहे राज्य की हो, उनके अपने अपने खजाने हैं जिसे आप संचित निधि कहते हो। केंद्र सरकार भारत की संचित निधि में डालती है और राज्य सरकारें राज्य की संचित निधि में डालती हैं। समझ गए? अब आप क्या पैसा संचित निधि में गया और अब सरकारों को उसमें से निकाल के खर्च करना पड़ेगा, ये भी आपको पता है। पैसा कहां से खर्च करेगी? वहीं से करेगी ना। संचित निधि से अगर पैसा निकालना हो तो आपको ये बात पता है कि केंद्र में संसद के द्वारा पास कराना पड़ता है विधेयक और राज्यों में विधानसभा के द्वारा पारित कराना पड़ता है। जैसे ही विधेयक बनता है, कानून बन जाता है, वैसे ही संचित निधि से पैसा निकाल सकते हैं। अब आपको ये बात भी पता है कि केंद्र में, लोकसभा में केंद्र सरकार का बहुमत होता है, राज्य में राज्य सरकार का होता है। तो इसका मतलब है कि संचित निधि से पैसा निकालने में सरकारों को दिक्कत नहीं आती, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। संचित निधि में से राज्य सरकार और केंद्र सरकार जितना चाहे पैसा निकाल सकती है, क्योंकि बजट पारित करवाना या इस विधेयक को पारित करवाना उनके लिए बड़ी बात नहीं है, उनके पास मेजोरिटी है। अब पैसा निकाल भी लिया, आपका और मेरा और हम सबका पैसा सरकार खर्च करती है। क्या हम देखने जा रहे हैं कि वो पैसा कहाँ खर्च हुआ? आपने टैक्स देने के बाद कभी देखा उस पैसे का क्या हुआ? ये बताइए। आपने तो सरकार को टैक्स दे दिया, इसके बाद आपको पता है कि आपके पैसे का क्या यूज हुआ? आपके पैसे को निकाल के किसी मंत्री ने अपना घर बना लिया, आपके पैसे को निकाल के किसी मंत्री ने अपनी गाड़ी खरीद ली, आपके पैसे से किसी मंत्री ने अपने बेटी की धूमधाम से शादी कर दी, अपने बच्चे को फॉरेन पढ़ने भेज दिया। अब बताइए मुझे, आप कहेंगे नहीं सर ऐसा नहीं होता है। ये मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं कि ऐसा नहीं होता। उस पैसे का व्यक्तिगत उपयोग कोई मंत्री, कोई नेता, कोई सरकार नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? किसने रोका है? कौन चेक करता है? समझ गए मेरी बात? कौन रोक रहा है सरकार को उस पैसे को अपने, क्योंकि इंसान ही तो है, वो भी लालच तो सबके मन में आएगा, क्यों नहीं उस पैसे को अपने, इतना सारा पैसा देख के तो किसी का भी दिमाग खराब हो जाएगा। तो हमारे उस पैसे का एक एक रुपए का सही यूज हो, सही जो है उपयोग हो, वो वहीं लगे जहां लगना चाहिए। हमने सरकार को पैसा दिया था टैक्स के रूप में कि वो सड़क बनवाए, हमने दिया था कि सरकार शिक्षा की व्यवस्था करे, रोजगार की व्यवस्था करे, सरकार ग्रामीण विकास में पैसा खर्च करे, पिछड़े और वंचित वर्गों को आगे लेके आए, स्वास्थ्य की व्यवस्था करे, तो ये सब में वो पैसा खर्च होगा। ये पैसा कौन तय करेगा? ये सब चेक करता है एक संस्था जिसके बारे में मैं आपको पढ़ा रहा हूं। इसी संस्था को सीएजी कहा जाता है। ये जनता के एक एक रुपए को और जनता के द्वारा दिए गए पैसे को कहते लोक वित्त। सरकार के पास जितना भी पैसा है वो हमारा ही तो है, समझे कि नहीं समझे? सरकार के पास में जितना भी पैसा है वो कहीं बाहर से आया है, वो सब हमारा ही पैसा है, इसीलिए उस पैसे को कहते हैं लोक वित्त। क्या बोलते हैं? लोक वित्त। और सीएजी को उसका संरक्षक कहते हैं क्योंकि हमारे पैसे की रक्षा करता है, हमारे पैसे का उल्टा सीधा उपयोग नहीं हो सकता, हमारे पैसे को कोई मनमाने तरीके से कहीं भी खर्च नहीं कर सकता। ये काम है सीएजी का। समझ गए? क्यों कहा जाता है सीएजी को लोक वित्त का संरक्षक? अब आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि जनता के द्वारा दिए गए पैसों को, जनता के पैसों को सरकार जहां भी खर्च करेगी, ये उस सब पैसे का हिसाब चेक करेगा, एक एक रुपए को चेक करेगा। और अगर कहीं गड़बड़ी हुई तो ये आपको बता देगा कि इस व्यक्ति ने ऐसा किया।
है ना। तो ये अपने आप में इतना महत्वपूर्ण पद इसलिए है क्योंकि ये दोनों केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के द्वारा किए जाने वाले एक एक रुपए का पाई पाई का खर्च का हिसाब चेक करता है। ऑडिट करने का मतलब क्या होता है, पहले तो मैं आपको बताऊं ऑडिट करना क्या होता है। कई बार बच्चों को तो ये समझ में नहीं आता ऑडिट का मतलब क्या है। अगर मैं आम भाषा में कहूं तो ऑडिट का मतलब होता है हिसाब को चेक करना। हिसाब को चेक करना, जैसे आपने अपने पिताजी से कहा कि मुझे एक हजार रुपए दे दो, मुझे बहुत सारा सामान लाना है, पिताजी ने आपको दे भी दिया। अब आपके पिताजी ने कहा कि बताओ मुझे कि एक हजार रुपए में क्या-क्या लेकर आए हो। आपसे उन्होंने मांगे बिल, तो आपने बता दिए कि सौ रुपए की मैंने एक कॉपी खरीदी थी, ये रहा उसका बिल। मैंने पचास रुपए का ये चीज खरीदी थी, ये रहा उसका बिल। मैंने तीन सौ रुपए में ये चीज किया था, ये रहा बिल। तो उन्होंने एक एक रुपए का बिल चेक किया और उन्होंने कहा बेटे ने पैसा सही जगह खर्च किया है। और इसको कहते हैं ऑडिट करना। पिताजी ने ऑडिट किया, ऑडिट में आप सही साबित हुए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन कई सारे बच्चे आप जैसे नहीं होते समझदार, वो पैसा लेते हैं घर वालों से किसी और काम के लिए और खर्च किसी और काम के लिए कर देते हैं, ठीक है। और इसलिए क्योंकि उन्हें पता है कि घर वाले कोई ऑडिट नहीं करने वाले, घर वाले चेक नहीं करने वाले, घर वालों से पांच के दस मांगेंगे, दस के बीस मांगेंगे और पता नहीं कहाँ खर्चा करेंगे। तो ये चीज ऑडिट कहलाती है। जब सरकार भारत की संचित निधि से या कहीं से भी पैसा ले और उसको खर्च करे, क्योंकि पैसा सारा जनता का है। लोकतंत्र में यही एक चीज है जो बड़ी खास है। आपने देखा कि आज से हजारों साल पहले से भारत में कई सारे निर्माण हुए, जैसे ताजमहल ने शाहजहां ने ताजमहल को बनवाया, तो शाहजहां ने ताजमहल को बनवाया तो क्या जनता से पूछ के बनवाया, या शाहजहां को जनता को उत्तर देना पड़ा कि मैंने ताजमहल क्यों बनवाया? इस ताजमहल में इतना पैसा खर्चा हुआ वो सारा जनता का था, तो क्या जनता ने शाहजहां से पूछा या क्या शाहजहां को बताने की जरूरत थी कि मैंने कहां पैसा खर्चा किया? वो जहां चाहे अपना पैसा खर्च कर सकते थे। पहले के जमाने में ना राजतंत्र हुआ करता था। आपने देखा होगा राजा महाराजाओं को, राजा महाराजाओं की जब भी बात आती तो हमारे दिमाग में कैसी इमेज आती है, बड़े भव्य आभूषण पहने हुए लोग, बड़े बड़े महंगे कपड़े पहने हुए लोग, है ना, बड़े बड़े महलों में रहने वाले लोग। ये सारा पैसा जनता का, और जनता के पैसे का उपयोग अपने भोग विलास में वो लोग करते थे, क्योंकि कौन पूछने वाला है? कोई पूछने वाला है क्या? ये बताइए, कोई पूछने वाला है? नहीं है। पर वो राजतंत्र था, वहां उस जनता के पैसे का राजा अपने महल बनाने में प्रयोग कर ले, अपने यहाँ पचासों रानियां रखने में प्रयोग कर ले, उनको पाउडर लिपस्टिक लगाने में उसका उपयोग कर ले, या खुद शराब पीने में कर ले, सुंदरियों को नचाने में कर ले, किसको फर्क पड़ता है और कौन पूछने वाला है?
ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में सरकार ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि यहाँ पर जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन होता है ना, तो हम खुद ही अपने लिए शासन करते हैं, तो हमारे एक एक रुपए का हिसाब भी, समझ में आया, सरकार को देना पड़ता है। इस संस्था को इसीलिए बनाया गया है ताकि भारत में राजा महाराजाओं जैसा कोई जीने नहीं लग जाए, भारत में कोई जनता के पैसे का दुरुपयोग नहीं करने लग जाए। समझ गए आप लोग? इसका कर्तव्य होता है कि भारत के संविधान और संसद की विधि के तहत वित्तीय प्रशासन को संभाले। चलिए, ये तो हो गया एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि करता क्या है सीएजी। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारत के संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। सोचिए, डॉक्टर बी आर अंबेडकर अगर किसी चीज के बारे में ये बोल रहे हैं, मतलब वो डेफिनेटली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने इस संविधान के तहत इसे सबसे बड़ा अधिकारी माना है। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था में भारत सरकार के रक्षकों में से एक होगा। ठीक है, सरकार को मनमानी करने से रोकने के लिए जितनी संस्थाएं हैं ना, उनमें से एक सीएजी भी है। इन रक्षकों में उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग और संघ लोक सेवा आयोग भी आते हैं। कौन-कौन से वो संस्थाएं हैं जो इस देश में लोकतंत्र के रक्षक के तौर पर काम कर रही है? आप सोचिए कि अगर ये नहीं होती तो सरकार कुछ भी कर सकती थी। सरकार को कौन रोका है? सरकार को रोकी है न्यायपालिका। कुछ भी गड़बड़ करेगी सरकार तो न्यायपालिका जो है उसका गला पकड़ लेगी। इसके बाद में भारत में एक निर्वाचन आयोग है जो निष्पक्ष चुनाव करवाता है और जनता के लोकतंत्र को बनाए रखता है। इसके बाद में संघ लोक सेवा आयोग मैंने आपको पढ़ाया, ये मेरिट पद्धति का प्रहरी है, ये निष्पक्ष चुनाव करवाता है, ये लोगों को न्याय देता है, विधि के शासन को सुनिश्चित करता है और यहाँ पर सीएजी भी उनमें से एक है। कभी आपसे पूछे ना कि भारत में लोकतंत्र के रक्षक कौन-कौन है, जिन्होंने इस देश में लोकतंत्र को थामे रखा है, ये वही संस्थाएं, समझो मेरी बात की, वही संस्थाएं जिनकी वजह से आम आदमी का आज जो थोड़ा बहुत भरोसा बचा हुआ है ना संविधान में, देश की व्यवस्था में, इन्हीं संस्थाओं की वजह से बचा हुआ है। नहीं तो आपको पता है कि इस देश की सरकारें क्या से क्या कर सकती थी। अब आते हैं नियुक्ति और कार्यकाल, तो ये सब आपको पता है, मुझे तो सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन समझाना था, ये सारी बातें आपको पता है। सीएजी की नियुक्ति कौन करता है? सीएजी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कार्यभार संभालने से पहले ये राष्ट्रपति के सम्मुख शपथ लेता है। इसको शपथ भी लेनी पड़ती भाई, क्योंकि काम ही ऐसा है। जैसे न्यायपालिका के लोग शपथ लेते हैं ना, वैसे ही सीएजी भी शपथ लेता है। और उसकी शपथ क्या होती है? भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा, इस देश की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखूंगा और सम्यक प्रकार से और श्रद्धापूर्वक अपनी पूरी योग्यता, ज्ञान और विवेक से अपने पद के कर्तव्यों का भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना पालन करूंगा। समझ में आया आपको? इस शपथ से आपको समझ में आ जाएगा कि सीएजी का काम कितना निष्पक्ष है। ठीक है, ये शपथ है जो भारत के राष्ट्रपति इनको दिलाते हैं और संविधान और विधियों की मर्यादा को बनाए रखूंगा। कार्यकाल कितना होता है ये आपको पता है। कार्यकाल होता है छह साल या पैंसठ साल, जो भी पहले हो जाए। कोई भी व्यक्ति छह साल से ज्यादा सीएजी नहीं रह सकता और पैंसठ साल से ज्यादा या पैंसठ साल के बाद नहीं रह सकता। जो भी पहले हो वहां तक का कार्यकाल होता है। इससे पहले वो कभी भी अपना त्यागपत्र दे सकता है भारत के राष्ट्रपति को। फिर अब बात करते हैं कि अगर मान लीजिए कि कोई सीएजी भी, वो भी तो इंसान है, कि बिक जाए, गड़बड़ करने लगे या कदाचार करने लगे, तो उसको हटाना जरूरी है। अब आप छह साल तक रुकोगे थोड़ी कि कार्यकाल हो जाए, तो हटाने की परिस्थितियां, हटाने की प्रक्रिया क्या है, ये आपको कई बार मैंने बताया है कि सीएजी जो है ना, उसको हटाना हो तो उसके लिए वही प्रक्रिया है जो सुप्रीम कोर्ट के जजों की है। उस दिन मैंने आपको बताया था भारत में किस व्यक्ति को कैसे हटाया जा सकता है। मैंने आपको सीएजी, सुप्रीम कोर्ट के जज, chief election commissioner, high court के जज, मैंने कहा है आपसे कि इन सबको हटाने की प्रक्रिया एक जैसी है। इनको हटाया जाएगा तो वैसे ही जैसे भारत में किसी उच्च न्यायालय के या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, जैसे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, राष्ट्रपति उन्हें उसी प्रक्रिया से हटा सकते हैं। संसद के दोनों सदनों के द्वारा विशेष बहुमत और दुर्व्यवहार या अयोग्यता के आधार पर उसे हटाया जा सकता है। क्या आपको मैं एक बार फिर से प्रक्रिया बताऊं या आगे बढ़ूं? कितने लोग चाहते हैं कि एक बार प्रक्रिया और बताऊं या आगे बढ़ूं? उच्च न्यायालय के, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की हटाने की वेतन और भत्ता तो भारत की संचित निधि पर भारित होगा, आपको पूछने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, वेतन भत्ते इस तरह की संस्थाओं के संचित निधि पर भारित होते ही हैं हमेशा। चलिए, कुछ लोग कह रहे हैं बताने का, तो एक बार और छोटा सा क्विक रिवीजन फटाफट बता देता हूं। अगर मान लीजिए कि सीएजी को हटाना हो, कैसे हटाएंगे? दो आधार होते हैं, एक तो दुर्व्यवहार या साबित कदाचार और दूसरा अयोग्यता या असमर्थता।
हटाने के लिए दो शर्तें, एक तो ये, दूसरी वाली शर्त ये है, पहली शर्त ये कि चौदह दिन पहले, कम से कम चौदह दिन पहले सीएजी को सूचना देनी पड़ेगी। लोकसभा में प्रस्ताव लाने के लिए कम से कम सौ सदस्य चाहिए और राज्यसभा में हटाने का प्रस्ताव लाना हो तो पचास सदस्य चाहिए। अगर ये दो शर्तें पूरी हो जाएं तो आप सीएजी को हटाने का प्रस्ताव आगे बढ़ा सकते हैं। अब क्या होगा, जिस सदन में, जिस भी सदन में, संसद में ये प्रस्ताव लाया जाएगा, लोकसभा या राज्यसभा कहीं भी, तो वो सदन पहले एक जांच समिति का गठन करेगा। सदन एक जांच समिति का गठन करेगा जिसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जज होते हैं, और वो समिति जो है ना क्या करती है, इनके ऊपर लगे हुए आरोपों की जांच करती है। समिति के जांच करने के बाद समिति की रिपोर्ट आती है, फिर उस सदन में मतदान होता है, जो उस सदन के कुल संख्या के जो है आधे से ज्यादा और उपस्थित और मत देने वालों के दो तिहाई से ज्यादा से पारित होना चाहिए। पहले सदन से पारित होने के बाद दूसरे सदन में जाएगा और दूसरा सदन भी इसी बहुमत से पारित करेगा, कुल सदस्य संख्या के आधे से अधिक और उपस्थित और मत देने वालों के दो तिहाई से अधिक। और जैसे ही ये प्रस्ताव पारित होगा, दोनों सदनों से ये भारत के राष्ट्रपति के पास जाएगा, भारत के राष्ट्रपति साइन करेंगे और उनके हस्ताक्षर के बाद सीएजी अपने पद से हट जाएगा। आया समझ में? चलो, ये मैंने आपको एक और बार बता दिया प्रक्रिया क्या है। प्रक्रिया वैसी की वैसी ही है जो पहले भी कई बार आपको बता चुका हूं। अब हमने कहा कि एक स्वतंत्र पद है, हमने कहा स्वतंत्र पद है तो कैसे कहा, प्रूफ क्या है, सबूत क्या है, एविडेंस क्या है, कैसे कह सकते हो कि ये स्वतंत्र पद है? ये संविधान ऐसी कई सारे प्रावधान करता है जो सीएजी के पद को स्वतंत्र बनाते हैं। इसे कार्यकाल की सुरक्षा मुहैया कराई, बताइए आप, कराइए कि नहीं? हमने कहा कि ये छह साल या पैंसठ वर्ष तक पद धारण करेगा, क्या उससे पहले इसको कभी भी हटा सकते हो आप ऐसे ही? सीएजी को कभी भी सरकार हटाना चाहे या राष्ट्रपति हटाना चाहे तो वो ऐसे नहीं हटा सकते, जब तक कि मैंने आपको जो विशेष प्रक्रिया अभी बताई है वो पहाड़ आप नहीं चढ़ जाते, एक प्रकार से एवरेस्ट चढ़ने जैसा ही है। जब तक आप ये पहाड़ नहीं चढ़ोगे ना तब तक आप सीएजी को नहीं हटा सकते। तो इसे केवल राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है और वो भी संविधान में उल्लेखित उस प्रक्रिया के द्वारा। इस तरह ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर नहीं रहता। सीएजी जो है ना वो राष्ट्रपति के दया पर निर्भर नहीं है कि राष्ट्रपति जी जब तक चाहेंगे रहेगा, नहीं तो हटा देगा। ये राज्यपाल से मामला उल्टा है। राज्यपाल में तो आपको पता है कि राज्यपालों को तो राष्ट्रपति कभी भी हटा देते हैं, किसी भी समय हटा सकते हैं, इनको नहीं हटा सकते।
फिर अपना पद छोड़ने के बाद किसी अन्य पद, चाहे वो भारत सरकार का हो या किसी राज्य सरकार का, ये कोई पद ग्रहण नहीं कर सकता, इसको रोका गया है। अगर रिटायरमेंट के बाद कोई रिटायरमेंट प्लान बना रहा हो सीएजी कि यार सरकार कुछ अच्छा पद दे दे, तो वो नहीं मिलेगा। सीएजी को न तो केंद्र सरकार और न ही राज्य सरकार, रिटायरमेंट के बाद अपने यहाँ पर कोई पद इसे नहीं दिया जा सकता, कोई नियोजन नहीं हो सकता। फिर सबसे बड़ी बात है कि वेतन और जितने भी खर्चे हैं वो सब कुछ जो है संसद के द्वारा निर्धारित होते हैं और इसका वेतन सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर होता है। कितना? सीएजी को उतना ही वेतन मिलता है जितना सुप्रीम कोर्ट के जज को मिलता है। तो सुप्रीम कोर्ट के जज को जो वेतन मिलता है दो लाख पचास हजार रुपया प्रति माह, ढाई लाख प्रति माह का जो वेतन भारत में सुप्रीम कोर्ट के जजों को मिलता है ना, तो वही ढाई लाख रुपया सैलरी है सीएजी की, बस ऐसे ध्यान से समझो। और वेतन जो है वो संचित निधि पर भारित होता है, ठीक है। वेतन सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर, मुख्य न्यायाधीश के बराबर नहीं, अन्य न्यायाधीशों के बराबर। फिर इसके वेतन में अनुपस्थिति, छुट्टी, पेंशन या निवृत्ति के आयु के संबंध में किसी तरह के परिवर्तन आप नियुक्ति के बाद नहीं कर सकते, गलत वाले। मतलब आप नियुक्ति के बाद वेतन कम नहीं कर सकते, सेवा शर्तों को गलत तरीके से चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, ये सारी चीजें फिक्स हो गई। फिर नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कार्यालय के सारे खर्च, अब कई लोगों को तो लगता है कि खाली सीएजी की सैलरी, खाली मात्र सीएजी की सैलरी नहीं, सीएजी के वेतन के अलावा इसके कार्यालय का सारा खर्चा, एक एक रुपए का खर्चा, वो सारा भारत की संचित निधि पर भारित है। समझ में आया आपको? नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कार्यालय के जितने प्रशासनिक व्यय हैं, जो भी खर्चा होता है इनका, इनके अंतर्गत उस कार्यालय में सेवा करने वाले व्यक्तियों को या उनके संबंध में दिए जाने वाले वेतन भत्ते, पेंशन, ये सब कुछ भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। मतलब ये बहुत बड़ी बात है। अगर आप कभी सीएजी में लग जाओ, आपका नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कार्यालय में कहीं अपॉइंटमेंट हो जाए और आप चपरासी हो वहां के, सोच मान लो, वैसे मैं नहीं चाहूंगा कि आप कभी जीवन में इतने छोटे पद पर जाए, लेकिन कोई व्यक्ति दूसरा चले जाए, चलो मान लो दूसरे को लेके ले कि अगर कोई व्यक्ति नियंत्रक महालेखा परीक्षक के दफ्तर में, कार्यालय में एक चपरासी है, प्यून है, भाई उसका वेतन भी भारत की संचित निधि पर भारित है। वेतन, पेंशन सब कुछ संचित निधि से आएगा भारत की। सोचिए आप, हमें तो लग रहा था कि सिर्फ सीएजी का वेतन भत्ता भारित होगा, सीएजी के कार्यालय से जुड़े हुए हर एक व्यक्ति का वेतन भत्ता संचित निधि पर भारित और एक पेन का खर्चा भी वहां से जो है संचित निधि पर भारित है। आ रहा है समझ में?
अतः संसद पर में इन पर संसद में मतदान नहीं हो सकता। और एक बात तो आपको पता ही है कि यदि किसी यदि किसी व्यय को संचित निधि पर भारित कर दें तो उस व्यय के ऊपर, उस व्यय के ऊपर, उस खर्चे के ऊपर संसद में मतदान होता ही नहीं। वैसे भी संसद में मात्र लोकसभा ही तो है जो अनुदान की मांगों पर मतदान करती है, और ये अधिकार लोकसभा को भी नहीं है कि वो संचित निधि पर भारित किसी खर्चे पर मतदान करे। कोई भी मंत्री संसद के दोनों सदनों में सीएजी का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता। कोई भी ये नहीं कर सकता, मतलब कि सीएजी जो कर रहा है वो हमारी वजह से कर रहा है। मतलब कभी-कभी होता है ना कि दूसरों के काम का क्रेडिट खाने आ जाते हैं लोग बाग, तो सीएजी के काम का क्रेडिट नहीं ले सकता कोई, इसका प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता कि ये मेरे अंडर में काम कर रहा है। आया समझ में? कोई मंत्री उसके द्वारा किए गए किसी काम की जिम्मेदारी नहीं ले सकता, पूरी तरह से ये पद स्वतंत्र है। अब आपको समझ में आ गया सीएजी के संवैधानिक उपबंध, इसकी स्वतंत्रता भी, आप स्वतंत्रता कमोबेश सुप्रीम कोर्ट के जजों की तरह है। सुप्रीम कोर्ट के जजों को भी ये स्वतंत्रता है कि उनका वेतन भत्ता भारित होता है, उन्हें आप जब चाहे हटा नहीं सकते, उनके कार्यालय का भी वेतन भत्ता संचित निधि पर भारित होता है। तो ये हो गए भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक के स्वतंत्रता के प्रावधान। अब हम बात करते हैं इसके कर्तव्य और काम की करता क्या है। कभी-कभी होता है ना कि किसी व्यक्ति के बारे में इतनी बातें हो जाती है कि फिर जानने में बड़ा इंटरेस्ट आता है कि यार ये ऐसा करता क्या है। काम तो आपको मैंने पहले ही बता दिया हालांकि कि कितना इंपॉर्टेंट है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कामों के लिए, चूंकि संविधान ने संसद को ये शक्ति दी है, अनुच्छेद एक सौ इक्यावन संसद को शक्ति देता है कि इस संबंध में संसद कानून बना सकती है। तो आपको उस कानून का नाम भी याद रखना है जो मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। संसद ने नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य, शक्तियों और सेवा शर्तों से जुड़ा हुआ एक कानून पास किया हुआ है, और ये कानून है 1971 का। सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, 1971 में क्या किया संसद ने सीएजी से जुड़ा हुआ एक कानून पास किया। इस कानून में ही इसके कर्तव्य हैं कि ये क्या-क्या कर सकता है, इसकी शक्तियां क्या-क्या है, ये सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा। इस कानून के तहत आप देखिए कि सीएजी क्या करता है। सीएजी इस देश की, भारत की संचित निधि और प्रत्येक राज्य की संचित निधि और ऐसा कोई भी केंद्र शासित प्रदेश जहां विधानसभा हो, उनकी संचित निधि से जितने भी खर्चे होते हैं उन सबकी लेखा परीक्षा करता है। मतलब भारत में सीएजी का काम देखो, एक केंद्र सरकार, अट्ठाईस राज्य सरकार प्लस आठ केंद्र शासित प्रदेश में से तीन में विधानसभा है, तो तीन यूनियन टेरिटरीज। इन सब में जो पैसा यहाँ की संचित निधि से खर्चा होता है उस सब पैसों का हिसाब ये चेक करता है। अब कभी आपको ऐसा लगे कि राज्य भारत में अलग है तो राज्य जो है वो पैसा अपने हिसाब से जहां चाहे खर्च कर सकते, कोई देखने वाला तो ऐसा नहीं है। सीएजी केंद्र सरकार के साथ साथ भारत की हर राज्य सरकार के द्वारा किए गए खर्च के एक एक रुपए के हिसाब को चेक करता है। समझ गए? ये तो समझ में आ गया होगा, बड़ा आसान सा मामला है। भारत की संचित निधि से खर्च किए गए पैसे का, प्रत्येक राज्य की संचित निधि से खर्च किए गए पैसे का, और जितने भी केंद्र शासित प्रदेश है जहां विधानसभा है वहां पर किए गए खर्च का एक एक रुपए का हिसाब चेक करता है। अब आप कहोगे कि बाकी के बचे हुए केंद्र शासित प्रदेश जहां विधानसभा नहीं है वहां, तो वो भारत की संचित निधि में आ गया, वो केंद्र सरकार के द्वारा किया गया खर्च माना जाता है। ओके, तो उन सबकी लेखा परीक्षा करता है। फिर भारत की संचित निधि और भारत के लोक लेखा सहित प्रत्येक राज्य की आकस्मिकता निधि और प्रत्येक राज्य के लोक लेखा से हुए खर्चों का भी ऑडिट करता है। अब आपको एक बात पता होगी कि भारत में सिर्फ और सिर्फ एक संचित निधि ही खजाना नहीं है। भारत में टोटल सरकारों के पास तीन तीन खजाने हैं, आपने पढ़ा भी होगा। इन्हें निधियां कहते हैं, फंड्स कहते हैं। केंद्र सरकार की भी तीन खजाने, तीन निधियां हैं, राज्य सरकार की भी तीन निधियां हैं, एक संचित निधि, एक लोक लेखा और एक आकस्मिकता निधि। ये आपको मैंने पढ़ाया हुआ है, जब मैंने आपको बजट पढ़ाया था तब सब बताया हुआ है। तो केंद्र सरकार चाहे संचित निधि से पैसा खर्चा करे, आकस्मिकता निधि से करे या लोक लेखा से करे, कहीं से भी पैसा खर्च करेगी तो ऑडिट तो सभी का होगा। ऐसा नहीं है कि लोक लेखा का पैसा अपने ऊपर खर्च कर सकती है या आकस्मिकता निधि का पैसा कहीं भी उड़ा दिया। समझ गए आप लोग? आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? तो संचित निधि और आकस्मिकता निधि और लोक लेखा तीनों अकाउंट से, तीनों से जो पैसा खर्चा होता है वो केंद्र हो चाहे राज्य हो, उन सबका जो ऑडिट है उन सब का हिसाब किताब चेक करता है सीएजी। वह केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के किसी विभाग द्वारा किए गए ट्रेडिंग, विनिर्माण, लाभ और हानि लेखाओं, तुलन पत्र और अन्य अनुषंगी लेखाओं की लेखा परीक्षा करता है। ये थोड़ी सी टर्म्स आपको हिंदी में दिक्कत आएगी, इंग्लिश में जैसे आप पढ़ते हैं ना कि बैलेंस शीट होती है, तो बैलेंस शीट की भी जांच करता है। समझ गए आप लोग? जो तुलन पत्र कहते हैं, जैसे बैलेंस शीट हिंदी में तुलन पत्र कहते हैं, बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता।
तो जितने भी सरकार के प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उनका चेक करेगा, बैलेंस शीट चेक करेगा, ठीक है। जितना भी सरकार ने कोई विनिर्माण या खर्चा किया कहीं भी, वो सबको जो है एक एक रुपए का हिसाब ये चेक करता है। फिर केंद्र सरकार और प्रत्येक राज्य की प्राप्तियों और व्यय की लेखा परीक्षा ये भी करता है। अब क्या आप बताइए, सीएजी सिर्फ खर्चे का हिसाब चेक करता है, इनकम का नहीं करता? जैसे आप सोचिए कि भारत सरकार के पास इतना सारा टैक्स आता है, अगर मान लो कि पैसा जमा ही नहीं करवाएं तो मान लीजिए कि सरकार ने सोचे कि यार पैसा जो है खर्च करने के बाद चेक होगा, तो पैसा दो ही मत, जमा ही मत करवाओ, कुछ पैसा रख लो। तो ये सरकार के एक एक रुपए की इनकम का हिसाब भी चेक करता है। मतलब सरकार के पास में जो पैसा आता है ना उसको भी चेक करता है कि जितना पैसा आपको मिला है वो सारा पैसा जमा करवाया है कि नहीं। तो ये सरकार की इनकम भी चेक करता है और एक्सपेंडिचर को भी चेक करता है, खर्च को भी चेक करता है, है ना। ये मत समझना कि सरकार के सिर्फ खर्चों का हिसाब करता है, ये खर्च सरकार की इनकम का, आय का भी हिसाब चेक करता है। यहां तक समझ गए आप लोग? चलिए, तो केंद्र और प्रत्येक राज्य की प्राप्तियों और व्यय की लेखा परीक्षा करता है स्वयं को यह संतुष्ट करने के लिए कि जो नियम है, जो प्रक्रियाएं हैं, उनका पालन हुआ है कि नहीं, और नियम और प्रक्रियाओं के तहत सही तरीके से निर्धारित जो कर वगैरह था, जो कलेक्शन है वो हुआ कि नहीं है, गड़बड़ तो नहीं हुआ, ये सारी चीजों को जो है ये चेक करता है। फिर इसके अलावा वो कुछ और अभी कोई जाएगा नहीं, ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? आधे घंटे का session और बचा है और अभी सीएजी खत्म नहीं हुआ है। अभी आपको सीएजी के बारे में और भी कई सारी बातें हैं जो मैं अभी बताने वाला हूं। इस चैप्टर को आज खत्म कर देते हैं। ये आपकी इच्छा है कि आप पूरा पढ़ना चाहते हैं कि नहीं पढ़ना चाहते, फिर आप बाद में मुझे मत कीजिए सर आपने ये सब्जेक्ट, ये ये चैप्टर छोड़ दिया, ये टॉपिक छोड़ दिया। मैं ईमानदारी से पढ़ाता हूं तो दूसरा हाथ भी चाहिए, दूसरे हाथ से भी ताली बजती है। पूरा के पूरा session अटेंड नहीं करोगे तो फिर मैं बीच में इसको बंद कर दूंगा, बाद में आप लोग मुझे इस बात को ब्लेम मत करना कि सर आपने वो टॉपिक पूरा नहीं करवाया, ठीक है। अभी आधा घंटा और है, बीच से कोई क्लास से नहीं जाएगा, पूरा इसको समझिएगा आप लोग। तो क्या क्या करता है सीएजी और समझने की कोशिश करिए, ठीक है। वह और भी कई सारी सरकार की प्राप्तियों और खर्चों का लेखा परीक्षण करता है, कौन कौन सी। इसके अलावा सभी निकाय और प्राधिकरण जिन्हें केंद्र या राज्य सरकार से अनुदान मिलता है। अब ऐसी बहुत सारी संस्थाएं हैं ना, आपको पता है, जिनको सरकारें अनुदान देती है, केंद्र सरकार अनुदान देती है, राज्य सरकार अनुदान देती है, जैसे यूजीसी, आपने यूजीसी का नाम सुना होगा, university grant commission. University grant commission UGC सरकार के द्वारा दिए गए पैसों से ही चलता है।
आ रहा है समझ में? तो ये उसको भी चेक करता है, उसके भी खर्चों को चेक करेगा। इसके अलावा सरकारी कंपनियां, सरकार की जो कंपनियां है ना, सरकार की बहुत सारी कंपनियां आपको पता है जिन्हें हम लोग पब्लिक एंटरप्राइजेस कहते हैं, तो सरकारी कंपनियों के जितने भी आय व्यय उनको चेक करना, और या अगर नियम आवश्यक हो तो फिर निगमों और निकायों का लेखा परीक्षण भी करता है। जरूरी हो नियमों के द्वारा तो वो दूसरे निगमों का भी लेखा परीक्षण करता है। इसके अलावा सरकार के द्वारा जो कर्जा लिया जाता है, ऋण, भाई सरकार ने एक हजार करोड़ रुपए का कर्जा लिया तो एक हजार करोड़ रुपए का पूरा हिसाब चेक करेगा, ठीक है। ऋण, निक्षेप निधि जो डिपॉजिट है सरकार के, जमा, अग्रिम, बचत खाता, धन प्रेषण व्यवसाय से संबंधित केंद्र सरकार और राज्य सरकार के सारे लेन देनों की लेखा परीक्षा। मतलब सरकार कहीं भी किसी भी तरीके से पैसा खर्च करे, उस सारे पैसों की जो है एक एक पैसे का हिसाब चेक करता है, उसको जो है ऑडिट करता है। फिर राष्ट्रपति या राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण के लेखाओं की भी लेखा परीक्षा करता है। जैसे अगर मान लीजिए कि राज्यपाल या राष्ट्रपति चाहें तो कुछ और भी संस्थाएं जिनका ऑडिट कर सकता है, जैसे स्थानीय निकाय। अगर राष्ट्रपति या राज्यपाल चाहे तो ये पंचायत या नगर पालिकाओं के लेखाओं का ऑडिट भी कर सकता है। आमतौर पर यह राज्य सरकार तय करती है कि पंचायत और नगर पालिकाओं का लेखा कैसे रखा जाएगा, ऑडिट कौन करेगा, पर अगर राष्ट्रपति राज्यपाल चाहे तो पंचायत और नगर पालिकाओं के पैसों का हिसाब भी चेक कर सकता है, उनका ऑडिट भी कर सकता है। फिर राष्ट्रपति को इस संबंध में सलाह देता है कि केंद्र और राज्यों के जो लेखा है, जो अकाउंट है, वो किस फॉर्मेट में रखे जाने चाहिए, किस प्रारूप में रखे जाने चाहिए, क्योंकि उसको चेक करना है बाद में। केंद्र सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट राष्ट्रपति को देता है, जिसे वो भारत में संसद के दोनों सदनों में रखवाते हैं। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन आपको मिलेगा सीएजी की रिपोर्ट। अब सीएजी ने एक एक रुपए का हिसाब चेक कर लिया, ऑडिट कर लिया, क्या करेगा आगे? केंद्र सरकार के जो पूरा के पूरा ऑडिट हुआ है उसकी रिपोर्ट राष्ट्रपति को देगा और राज्य सरकारों की जो रिपोर्ट है वो अपने अपने राज्यों के राज्यपालों को देगा। जैसे उत्तर प्रदेश का ऑडिट किया तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल को रिपोर्ट दे देगा, भारत सरकार का ऑडिट किया तो राष्ट्रपति को रिपोर्ट देगा। तो राष्ट्रपति उसको संसद में रखवाएंगे और राज्यपाल उसे विधानसभा में रखवाएंगे, ठीक है। वह राज्य सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट राज्यपाल को देता है और राज्यपाल उसे विधानसभा में रखवाते हैं। अब यहां मेरी बात ध्यान से सुनना कि सीएजी जो है सीएजी भारत में एक एकीकृत संस्था है। होना तो ये चाहिए कि भाई संघीय प्रणाली है तो केंद्र सरकार का ऑडिट करने वाली संस्था अलग होनी चाहिए और राज्य सरकार का अलग होना चाहिए। पर चूंकि आपको पता है कि भारत में हर सारे मामलों में, बहुत सारे मामलों में हमने एक ही संस्था का प्रावधान किया है। जैसे निर्वाचन में हमने केंद्र राज्य के लिए दोनों के लिए एक ही इलेक्शन कमीशन रखा है, हमने सीएजी भी एक ही रखा है। हम चाहते तो दो अलग अलग सीएजी रख सकते थे, राज्यों में अलग केंद्र में अलग, पर एकीकृत हमारे पास में जो है लेखा परीक्षण का मामला है। केंद्र राज्य दोनों के अकाउंट का ऑडिट यही संस्था करती है, ये बात आपको पता होगी, ठीक है। फिर किसी कर या शुल्क की शुद्ध आगमों का निर्धारण और प्रमाणन करता है। अब ये चीज आप समझो, सरकार के पास में जितना भी पैसा टैक्स से या शुल्क से आता है ना, उनका जो वसूलने की लागत है उसको निकाल दो, क्योंकि सरकार को टैक्स वसूलने में भी तो पैसा लगता है कि आप किसी व्यक्ति से दस हजार रुपए वसूल करने गए और आपका गाड़ी का दो सौ रुपए का पेट्रोल लगा, तो ये खर्चा हुआ ना, तो आपका शुद्ध कमाई कितनी हुई? शुद्ध कमाई नौ हजार आठ सौ रुपए हुई, क्योंकि दो सौ रुपया आपके गाड़ी का पेट्रोल लग गया, अगर आप जाते ही नहीं तो वो खर्चा ही नहीं होता। तो इसको बोलते हैं शुद्ध आगम। शुद्ध आगम का मतलब बता रहा हूं मैं आपको। ये मान लीजिए आपने रास्ते में चाय नाश्ता कर लिया तो आपका जो है सौ रुपया उसमें खर्च हो गया, तो आपके तीन सौ खर्च हो गए। या आप किसी व्यक्ति को सैलरी पर रखें, उसको आपने भेजा तो उसकी सैलरी काट कर लीजिए। तो किसी कर या शुल्क के शुद्ध आगम को यही निर्धारित और प्रमाणित करता है कि हाँ सही पैसा आया है कि नहीं, जमा हुआ है कि नहीं, और प्रमाण पत्र देता है। इसका प्रमाण पत्र इस मामले में आखिरी होता है। मतलब सीएजी ने कहा कि हाँ पैसा ईमानदारी से सारा सही जमा कर दिया गया है, इसके बाद किसी को कोई डाउट नहीं रहता, ठीक है। शुद्ध आगम का मतलब क्या है? शुद्ध आगम का मतलब है कि कर या शुल्क की प्राप्तियां जिसमें उसको कलेक्शन या संग्रह करने की लागत नहीं शामिल है। समझ में आया शुद्ध आगम का मतलब? शुद्ध आगम का क्या मतलब है? उसको कलेक्ट करने को लेके जो पैसा खर्चा हुआ है कलेक्शन में, उसको घटा दो तो जो पैसा आया है वो शुद्ध आगम कहलाता है। तो इसका जो है ये प्रमाण पत्र देता है। फिर संसद की एक समिति का नाम तो आपने सुना होगा, सुना है? पब्लिक अकाउंट कमेटी, जिसे पीएसी बोलते हैं, लोक लेखा समिति। हमारी संसद की एक बहुत सबसे पुरानी समिति है लोक लेखा समिति। मैंने आपको बताया था 1919 के भारत शासन अधिनियम से 1921 में एक लोक लेखा समिति का गठन हुआ। ये भारत की सबसे प्राचीन वित्तीय समिति और वैसे भी कोई सी भी समिति में सबसे प्राचीन ही है।
लोक लेखा समिति में कुल आपको मिलेंगे कितने लोग? कुल इस समिति में होते हैं 22 सदस्य, इसमें 15 जो है वो लोकसभा से आते हैं और 7 सदस्य राज्यसभा से आते हैं। याद है लोकसभा समिति, लोक लेखा समिति। अब लोक लेखा समिति का काम क्या है? लोक लेखा समिति का काम यह है कि वो सरकार के द्वारा किए गए सारे पैसों को चेक करे। तो आप कहेंगे कि ये काम तो सीएजी कर रहा है, तो सीएजी संसद में नहीं आता ना। दरअसल संसद की भी समितियां होती है जो सरकार के ऊपर नजर रखती है, जैसे प्राक्कलन समिति, लोक लेखा समिति। तो लोक लेखा समिति का काम भी यही है, वो सरकार के द्वारा किए गए वित्तीय लेन देनों को चेक करती है कि कहीं सरकार ने कुछ गड़बड़ तो नहीं की। और इस मामले में सीएजी उसकी पूरी सहायता करता है, क्योंकि सीएजी पूरा उसको तैयार करके रिपोर्ट दे देता है। सीएजी रिपोर्ट बना के दे देता है और उसी रिपोर्ट पर मैंने आपको क्या कहा था, एक बार थोड़ा पीछे चलिए। मैंने आपसे कहा कि सीएजी ने अपना ऑडिट किया, ऑडिट करके सीएजी रिपोर्ट देते हैं राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति ने क्या किया, उसको संसद में रखवाया। संसद में जाने के बाद इसी रिपोर्ट पर आगे काम करती है लोक लेखा समिति। तो लोक लेखा समिति के ये गाइड की तरह काम करता है, मतलब पूरा मार्गदर्शन करता है उसका। लोक लेखा समिति को ज्यादा मेहनत मशक्कत करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सीएजी सारा काम कर चुका है। समझे आप लोग? तो संसद की लोक लेखा समिति के गाइड, मित्र और मार्गदर्शक के रूप में काम करता है, ये आपको पता होना चाहिए। इसी की वजह से लोक लेखा समिति अपना काम जो है बहुत बेहतर तरीके से कर पाती है, क्योंकि इसकी रिपोर्ट उसको बड़ा फायदा पहुंचाती है। अब सीएजी राष्ट्रपति को रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं, ये मैंने आपको बताया। एक बात ध्यान रखना, सीएजी राष्ट्रपति को तीन रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं। कितनी? तीन। हमें ऐसा लगता है कि खाली एक रिपोर्ट होती होगी। टोटल भारत की केंद्र सरकार के ऑडिट से जुड़ी हुई तीन रिपोर्ट सीएजी राष्ट्रपति को देते हैं। अब आप बोलोगे तीन रिपोर्ट कौन सी? मैं बताता हूं कौन सी तीन रिपोर्ट है। पहली, विनियोग लेखाओं पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। इसका मतलब है सरकार ने जो भी पैसा खर्च किया है, जो सरकार को बजट में मिला था, उस पैसे को चेक करना। भाई सरकार को जितना पैसा संसद ने बजट के द्वारा दिया था, क्या सरकार ने वही पैसा, उतना ही पैसा खर्चा किया, ये चेक करना। सरकार ने कहा था कि इस साल हम एक नई योजना शुरू करेंगे और उस योजना के लिए हमें पांच हजार करोड़ रुपया चाहिए, संसद ने दे दिया, संचित निधि से निकाल लिया। तो सीएजी ये चेक करेगा कि वो पांच हजार करोड़ रुपया उसी योजना में खर्च हुआ है कि नहीं हुआ।
ये हो गई विनियोग पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। दूसरी वित्त लेखाओं पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। इसमें सरकार के जितने भी इनकम वगैरह है, सरकार के जितने भी टैक्सेस हैं जिससे सरकार को आय हो रही है, आय और व्यय का पूरा रिपोर्ट जो है बनाएगा, पूरा के पूरा ऑडिट करेगा। और तीसरी सरकारी उपक्रम पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट, मतलब सरकार के जो उपक्रम है, सरकार के जो कारखाने या जो उद्योग चल रहे हैं उनका ऑडिट करेगा। ये तीन रिपोर्ट बनाता है और ये तीन रिपोर्ट भारत के राष्ट्रपति को सौंपता है। कौन कौन सी? विनियोग लेखा की ऑडिट, फिर वित्त लेखा की ऑडिट और तीसरी सरकारी उपक्रमों की ऑडिट। राष्ट्रपति इन रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों पे रखवाते हैं। उसके बाद काम शुरू होता है लोक लेखा समिति का। लोक लेखा समिति मैंने आपको बता दिया कि ये 22 सदस्यों की सदस्य समिति है और 1967 से एक विपक्ष का कोई व्यक्ति इसका अध्यक्ष होता है। समझ में आया? आमतौर पर आप देखेंगे लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष है वो विपक्ष का होता है। तो यहां पर थोड़ी सी उम्मीद की जा सकती है ईमानदारी से काम करने की। तो वो इसकी जांच करती है और इसके निष्कर्षों से संसद को, आप देखो मुझे एक बात बताओ, क्या संसद के पास में इतना समय है, क्या संसद के पास में इतना समय है कि वो सीएजी की सारी रिपोर्ट पर पूरी बातचीत करे, विचार करे? बताइए मुझे। संसद के पास ना तो इतना समय है और ना संसद के हर सदस्य के पास में इतना दिमाग है। मतलब दिमाग से मतलब मेरा ज्ञान, हर व्यक्ति उतना पढ़ा लिखा नहीं है, हर व्यक्ति उतना नॉलेजेबल नहीं है, ठीक है। तो सीएजी की रिपोर्ट पर वो विचार करें, ना तो संसद के पास इतना समय है और ना संसद के लोगों के पास उतनी सभी के पास विशेषज्ञता है। इसीलिए लोक लेखा समिति बनाई जाती है और लोक लेखा समिति इस पूरी रिपोर्ट पर विचार करती है और ये क्या कहा है, सीएजी ने क्या कहा है, सीएजी ने इसको सही माना है पूरा ऑडिट को, या सीएजी ने भारत सरकार के किसी घोटाले को पकड़ लिया है या कोई धांधली को पकड़ लिया है, ये सब कुछ बताएगी लोक लेखा समिति संसद को कि आखिर सीएजी की रिपोर्ट में था क्या। आ रहा है समझ में? आया समझ में कि नहीं? तो ये लोक लेखा समिति का काम भी आपको समझ में आ गया होगा कि सीएजी की रिपोर्ट को पूरा अच्छे से स्टडी करे और उस रिपोर्ट में क्या लिखा था ये संसद को बता दे। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसकी भूमिका। भूमिका आप समझ गए होंगे भाई, भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण है। आज से कुछ साल पहले की बात है, लगभग आप देखो 10 साल पहले की बात है, भारत में एक सीएजी हुआ करते थे विनोद राय साहब। और सीएजी विनोद राय साहब ने, जैसा कि सीएजी हर साल अपना ऑडिट करता है, ऑडिट किया और उन्होंने पाया कि भारत में 2G spectrum कि नीलामी में बहुत बड़ा जो है एक प्रकार से हमारे खजाने को नुकसान हुआ है। ठीक है, एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का भारत सरकार के खजाने को नुकसान हुआ क्योंकि नीलामी सही तरीके से नहीं हुई। तब बहुत ज्यादा ये मामला उठा था और पूरा भारत जो है तब जाके बहुत सारे लोगों को तो पता चला कि सीएजी नाम की भी कोई संस्था होती है। तो इनका जो है ना, इनका इनका जो रोल है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और आप लोग भी चाहोगे कि ये संस्था इसी तरीके से काम करती रहे। सोचो, नहीं तो सरकार को कौन रोका हुआ है भाई? सरकार इस पैसे को तो कहीं भी खर्च कर सकती है ना, रोकने वाली पुराने जमाने के राजाओं में और आज की सरकारों में अगर आप देखें कोई अंतर है पैसा खर्च करने के मामले में तो वो इसी संस्था की वजह से। राजा महाराजाओं के काल में ऐसी कोई संस्था थी नहीं, तो वो अपने मन मुताबिक जहां चाहे वो सारा पैसा उड़ा दिया करते थे। ठीक है, आपने देखा होगा ना पुराने महल जब हम देखते हैं तो हमारी आंखें फटी की फटी रह जाती। कितने बड़े बड़े किले बनाए जाते थे, कितने बड़े बड़े महल बनाए जाते थे और ऐशो आराम के सारी की सारी व्यवस्था होती थी। दुनिया भर के गहने आभूषण उनकी रानी महारानियों के पास होते थे, दुनिया भर का सोना उनके खजाने में होता था। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो सारा पैसा अपनी व्यक्तिगत संपत्ति समझते थे। राजतंत्र में शाही खजाने को अपनी बाप दादा की जागीर समझना, व्यक्तिगत संपत्ति समझना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन लोकतंत्र में ऐसा नहीं होता है। लोकतंत्र में शाही खजाना सरकार की व्यक्तिगत संपत्ति नहीं है, लोकतंत्र में सरकारी खजाना जनता की संपत्ति है और उसका प्रयोग जनता के लिए ही किया जाना चाहिए। मान लीजिए कि आप किसी व्यक्ति को पांच सौ रुपए देते हैं कि यार मार्केट से मेरे लिए ये सामान ले आना, ये दवाई ले आना। वो व्यक्ति आपसे पांच सौ रुपए लेके जाता है और उसके बाद वो आपको मिलता ही नहीं है, दो चार आठ दिन तक दिखता ही नहीं है। उसके बाद किसी दिन वो आपको मिलता है और आप उससे कहते हैं कि यार उस दिन के बाद से तुम मिले ही नहीं, वो पांच सौ रुपए की दवाई कहाँ है जो मैंने तुम्हें दिए थे, ये पांच सौ रुपए वापस करो। और वो आपसे कहता है कौन से पांच सौ रुपए, मुझे नहीं मालूम, मैंने खर्चा कर दिए। अब आपको कितना बुरा लगेगा, लगेगा ना कि आपने वो पैसा उसको किस काम के लिए दिया और उसने उस पैसे का कहाँ पता नहीं क्या उपयोग किया। तो ऐसा ही बुरा हमें लग सकता है जब सरकार हमारे पैसे का ऐसा ही कोई उपयोग करे। तो ये इसका रोल है, ये इसकी भूमिका है। आ गया समझ में? कार्यकारी मतलब मंत्री परिषद की संसद के प्रति वित्तीय प्रशासन का उत्तरदायित्व। जो हम कहते हैं ना, एक चीज आप बार बार बोलते हो कि हमारी सरकार उत्तरदायी सरकार है। क्या है? हमारी सरकार उत्तरदायी सरकार है। तो हमारी सरकार का उत्तरदायित्व सुनिश्चित कौन करता है? हमने कई सारी समितियां और कई सारी चीजें पढ़ी, जैसे आपने पढ़ा होगा प्रश्नकाल, शून्यकाल, मैंने आपको विभिन्न प्रस्ताव पढ़ा है। संसद में सरकार को कई तरीके से कटघरे में खड़ा किया जा सकता है। वैसे ही वित्तीय रूप से सरकार पर लगाम कौन लगाएगा? वित्तीय रूप से सरकार पर लगाम लगाता है ये ठीक है, वित्तीय रूप से सरकार पर लगाम लगाने का काम करता है कैग, क्योंकि सरकार जानती है कि अगर कुछ उल्टा सीधा खर्चा किया, कहीं भी कुछ ऐसा वैसा किया तो सीएजी फौरन पकड़ लेगा और पूरे देश में बदनामी भी होगी। पूरे देश में बदनामी के साथ साथ न्यायपालिका में जाएंगे तो वहां जेल भी होगी, सजा भी होगी, और फिर उसके बाद जनता सौ गालियां देगी अलग, और अगली बार वोट मांगने जाएंगे तो जूते पड़ेंगे अलग। ये सारी चीजें यहां पर जुड़ी हुई है। कैग को यह निर्धारण करना होता है कि विधिक रूप में जिस प्रयोजन के लिए धन दिया गया था वह उसी प्रयोजन या सेवा के लिए प्रयुक्त या प्रभारित किया गया है और क्या व्यय इस हेतु प्राधिकार के अनुरूप है। जिस चीज के लिए पैसा दिया गया था उस चीज के लिए पैसा खर्चा हुआ है कि नहीं। यह बात आप पर भी लागू होती है, यकीन मानिए कि आप लोग के ऊपर भी लागू होती है। कैसे जानते हैं? कई सारे बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं, कोई यूपीएससी की तैयारी के लिए या अलग अलग चीजों के लिए। आप में से कई लोग बाहर रह रहे होंगे, तैयारी करते तो माता पिता से आप पैसा मांगते हैं, माता पिता आपको जो है रहने खाने का, किराए का सारा खर्चा, फीस वगैरह सब देते हैं। ये सारा पैसा आपको किस लिए दिया जा रहा है जानते हैं? ये पैसा आपको दिया जा रहा है पढ़ने के लिए। लेकिन अगर आप ईमानदारी से नहीं पढ़ते ना, तो यकीन मानिए कि आप भी अपने घर वालों के साथ ऐसा ही एक विश्वासघात कर रहे हैं, क्योंकि वो पैसा आपको दिया गया था पढ़ने के लिए, और अगर आप उस पैसे को खर्च करके भी नहीं पढ़ पा रहे हो या नहीं पढ़ रहे हो तो फिर आपके लिए भी कोई सजा या कोई दंड होना चाहिए, क्योंकि आप भी वही भ्रष्टाचारी कर रहे हो। इसको आप करप्शन ही कहोगे। ये एक तरह का करप्शन है, लेकिन हम इसे करप्शन मानते नहीं। दिक्कत है ना इस देश में नहीं, हर जगह यही दिक्कत है कि दिखता हमेशा दूसरों का ही, अपना नहीं दिखता। दूसरा अगर करप्शन करता है, भ्रष्टाचार करता है, धांधली करता है या कोई गलत नाजायज फायदा उठाता है अपने पद का, तो बड़ा गुस्सा आता है, आंखों में खून उतर आता है, मन करता है कि तबीयत से जो है उसको पकड़ के पीट दे। लेकिन ऐसी कई सारी चीजें दिन भर में हम भी गलत करते हैं पर हमें पता ही नहीं चलता। कई बार हम अपने घर वालों के साथ इसी तरह का करप्शन करते हैं, कई बार हम अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, अपने रिलेशन में ऐसा करप्शन हम लोग कई बार करते हैं। हम खुद कितने ईमानदार हैं तो कभी हम सोचते ही नहीं। जहां हमें मौका मिलता है हम शॉर्टकट अपनाते हैं, है ना। अभी आप लोगों को मालूम है कि यूपीएससी में शॉर्टकट नहीं चलता है तो ईमानदारी से पढ़ना पड़ता है। और अगर आपसे कोई कह दे कि भाई तुझे आईएएस बनवा दूंगा, दे दो दो लाख रुपए, तो कितने लोग देने चले जाएंगे? फिर आपकी ईमानदारी कहाँ जाएगी? बहुत सारे लोगों की ईमानदारी जो है गायब हो जाएगी।
तो यही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि जिस प्रयोजन के लिए पैसा दिया जा रहा है वो उस प्रयोजन के लिए खर्चा हो तो बेहतर है। आपको खाने के लिए पैसा दिया जा रहा है, किराए के लिए दिया जा रहा है, फीस भरने के लिए दिया जा रहा है, तो वहीं खर्चा करिए। और ये सब कुछ इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि आप पढ़िए, तो ईमानदारी से पढ़ना चाहिए। कई बार अगर मन नहीं लगे ना, कई बार आपको लगता होगा कि पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, इच्छा नहीं हो रही है, आपके अंदर का जो है मोटिवेशन खत्म हो रहा है, तो इस चीज को याद करिएगा, मेरी इस बात को याद करिएगा कि फिर आपका वहां रहने का कोई प्रयोजन नहीं है, फिर चले जाइए घर, क्योंकि वहां रह के इतना पैसा खर्च करके भी नहीं पढ़ रहे हैं तो फिर आप गलत कर रहे हैं। अब कई बार तो क्या होता है कि घर वाले ऑडिट भी कर लेते हैं। बहुत सारे लोगों के जो माता पिता ना बड़े चालाक भी होते हैं, तो वो एक प्रकार से छापा मारते हैं, मतलब वो बच्चे को बताते नहीं है कि हम आ रहे हैं, और ऑडिट कई बार हो जाया करता है। अचानक से रूम पर पहुंच गए, बेटे को सरप्राइज दिया, और बेटा जो है वो कुछ बोलने की स्थिति में नहीं है, ठीक है, चार पांच दोस्तों को लेके बैठा है, पूरे कमरे में धुआं ही धुआं हो रखा है, बॉटलें पड़ी हुई है, उसे पता नहीं था कि इस तरीके का कोई ऑडिट जो है घर वाले कर लेंगे। पर कई बार घर वाले सीएजी की भूमिका में आ जाते हैं, और उसके बाद तो आपको पता ही है कि आगे की कहानी मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ये सीएजी का क्या हो गया, ये सीएजी की भूमिका हो गई। विधिक और विनियामक लेखा परीक्षा के अलावा ये चीज तो मैंने आपको बता दी कि सीएजी ये खर्चा चेक करता है कि पैसा सही जगह खर्चा हुआ है कि नहीं। बस क्या आपको लगता है कि सीएजी सिर्फ इतना ही चेक करता है कि पैसा सही जगह खर्चा हुआ कि नहीं? बताइए। जैसे आपके पास में पहले से एक बाइक है और आप अपने पिताजी से पैसा लें कि मुझे एक बाइक चाहिए, और आप एक बाइक और लेके आ गए। अब मुझे एक बात बताइए कि आपने पैसा बाइक के लिया, आपने पैसा बाइक पर खर्चा भी किया, मतलब आपने कोई गलत काम नहीं किया, आपने कुछ भ्रष्टाचारी नहीं की, लेकिन क्या आपको दूसरी बाइक की जरूरत थी? मतलब आपने वो पैसा वेस्ट किया। ऑलरेडी आपके पास बाइक है, आपको दूसरी बाइक की जरूरत नहीं थी, मतलब आपने पैसा किया तो खर्चा सही सही, लेकिन उस खर्चे की जरूरत नहीं थी। इस तरह की चीजों को कहते हैं औचित्य परीक्षण। क्या बोलते हैं? मैं आपको एक शब्द बता रहा हूं, औचित्य लेखा परीक्षा। अगर आपसे कोई पूछे कि सीएजी औचित्य लेखा परीक्षा भी करता है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये सिर्फ ये चेक नहीं करता कि पैसा सही जगह खर्च हुआ है कि नहीं, ये ये भी चेक करता है कि उस चीज की जरूरत थी कि नहीं। कई बार इंसान बिना जरूरत के भी बहुत सारा पैसा करे, कोई औचित्य नहीं है उस बात का।
समझ रहे हैं मेरी बात कि आप यहां से आपको 10 किलोमीटर दूर कहीं जाना है, आपके पास में एक ऑटो रिक्शा की सुविधा भी है, आपके पास में पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी है, आप मेट्रो से जा सकते हैं, आप बस से जा सकते हैं, लेकिन आप इस सब को छोड़ के और आप एक प्राइवेट लग्जरियस कैब करते हैं, ठीक है, आपने एक बहुत महंगी कैब, क्योंकि किराया कोई दूसरा दे रहा है ना, अपना क्या जा रहा है, तो किराया दूसरा दे रहा है, तो आपने एक बहुत महंगी बीएमडब्ल्यू किराए पे ली और आप वहां तक चले गए, तो ये फिजूल खर्ची है। सीएजी औचित्य परीक्षण भी करता है। आप बीएमडब्ल्यू की जगह किसी साधारण गाड़ी में भी आ सकते थे, सस्ती गाड़ी में भी आ सकते थे, आप लोग ऑल्टो में आ सकते थे, आप लोग स्विफ्ट में आ सकते थे, या आप लोग किसी ऑटो रिक्शा में आते तो और कम पैसा लगता, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आते तो और कम लगता। कई बार लेकिन ना सरकारी अधिकारियों में एक प्रवृत्ति होती है, वो ये सोचते हैं कि ये पैसा हमारी जेब से तो नहीं जा रहा ना, तो वो कई बार बहुत एक रुपए की जगह दो रुपया खर्चा करते हैं, दो की जगह चार करते हैं। और उसी चीज को सीएजी जो है पकड़ता है कि आपको यहाँ पर इतना पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं थी। और इसी चीज को क्या कहते हैं, इसी चीज को कहते हैं औचित्य परीक्षण। समझ में आया? इसको कहा जाता है औचित्य परीक्षण। सीएजी लेखा परीक्षा के अलावा औचित्य लेखा परीक्षा भी करता है, मतलब वो खर्चे की तर्क संगतता, कि उस खर्च को करने का कोई लॉजिक भी होना चाहिए, इलॉजिकल नहीं होना चाहिए। निष्ठा क्या आपने सच में, और मितव्ययिता की भी जांच करता है, और ऐसे व्यय की व्यर्थता और दिखावे पर टिप्पणी भी करता है। आ गई मेरी बात समझ में? मैंने आपसे कहा कि आप मेरी तरफ से, ठीक है, मेरी तरफ से एक कोई भी, क्योंकि आपका बर्थडे तो मैं आपको गिफ्ट देना चाहता हूं, तो मेरी तरफ से आप किसी भी होटल में ट्रीट कर लो, उसका बिल मैं कर दूंगा, मैं पे कर दूंगा। अब आपको मैंने कहा तो आपने कहा कि अरे पैसा सर देने वाले हैं, तब तो चलो फिर फाइव स्टार होटल में ही चलते। फाइव स्टार फाइव स्टार होटल में गए, आपने बढ़िया से वहां ट्रीट दी, आपने वहां पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया और आपने मुझे बिल भेज दिया। अगले दिन मुझे फीवर आ गया, क्योंकि आपका बिल ही इतना था। आपने सोचा कि पैसा सर खर्चा कर रहे हैं तो हम फाइव स्टार में ही करें, क्यों छोटे मोटे होटल में जाना। तो इसको माने में इसको क्या कहेंगे, इसको ये कहेंगे कि आपने जो है ना, आपने निष्ठा सही नहीं दिखाई है ना, आपकी मेरे प्रति निष्ठा सही नहीं है। होना ये चाहिए था कि आप किसी भी अच्छे होटल में चले जाते, मैं आपको खराब में जाने के लिए नहीं कहूंगा, लेकिन कम से कम फाइव स्टार में तो नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इतना तो मैं भी अफोर्ड नहीं कर सकता।
तो ये निष्ठा की जांच हो गई और मितव्ययिता की जांच तो आप समझ ही गए होंगे, जहां जितना पैसा खर्च होना चाहिए ना उतना ही करना, इसको बोलते हैं मितव्ययिता। ऐसे व्यय की व्यर्थता और दिखावे पर वो टिप्पणी भी करता है। जैसे कोई कलेक्टर है तो कलेक्टर को गाड़ी चाहिए, ये तो आपको पता है ना कि कलेक्टर बिना गाड़ी के तो नहीं रह सकता, कोई डीएम बिना गाड़ी के नहीं रह सकता। लेकिन इसका क्या मतलब है, रॉल्स रॉयस खरीद ले। अब डीएम रॉल्स रॉयस में घूम रहे हैं भारत में, भाई गाड़ी चाहिए थी, गाड़ी के बिना काम नहीं चलेगा। और कौन सा जेब से पैसा जा रहा है, निकाल लिया सरकारी खजाने से और रॉल्स रॉयस लेके आ गए। जनता जो है ना मारने लग जाएगी, क्योंकि ये ये व्यर्थ का खर्चा है, इसकी कोई जरूरत नहीं थी। और इस दिखावे पर वो टिप्पणी भी करेगा। समझ में आई मेरी बात? तो भारत के संविधान में कैग की परिकल्पना नियंत्रक सहित महालेखा परीक्षक के रूप में की गई है। हालांकि एक बहुत बड़ी दिक्कत है, जानते हैं क्या है दिक्कत? यह कि इसका पूरा नाम है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, पर यह काम सिर्फ महालेखा परीक्षक का ही करता है। क्यों? क्योंकि पैसा निकालने से पहले इसकी परमिशन की जरूरत नहीं है। मतलब सीएजी परमिशन देगा तो ही पैसा निकाला जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक सिर्फ खर्च होने के बाद ही कुछ कर सकता है, खर्च पैसा निकालने के समय इसकी कोई भूमिका नहीं। अगर आप ब्रिटेन में जाएंगे तो ब्रिटेन का नियंत्रक महालेखा परीक्षक दोनों काम करता है। वो पैसा निकालने के पहले भी नियंत्रण रखता है और खर्च होने के बाद भी रखता है। अब भारत में ऐसा है कि ये पोस्टमार्टम वाला काम है। क्या है इसको आप पोस्टमार्टम कह सकते हो कि किसी व्यक्ति की हत्या होने वाली थी तो पहले बचाया तो नहीं, पर मरने के बाद उसका पोस्टमार्टम किया जा रहा है। अब मरने के बाद आप कुछ भी कर लीजिए। दूसरे शब्दों में देखें तो कैग भारत की संचित निधि से धन की निकासी पर कोई नियंत्रण नहीं रखता है, इसका कोई कंट्रोल ही नहीं है। पैसा निकाला कैसे जाता है आपको पता है? पैसा निकाला जाता है संसद के द्वारा पारित विधेयकों से। मतलब संचित निधि पर संसद के द्वारा पारित विधेयक के बाद पैसा आप निकाल सकते हैं। तो निकालने पर नियंत्रण नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ इसकी भूमिका खर्च होने के बाद की ऑडिट अवस्था में। तो कई लोग इसकी आलोचना करते हैं कि तुम तो ऑडिट करते हो, मतलब पोस्टमार्टम करते हो, पैसा खर्चा हो गया, अब आपने बाद में गड़बड़ पकड़ ली और सामने वाले को जेल भी भेज दिया तो क्या हुआ, क्या उससे पैसा वापस आ जाएगा? सोचो।
मान लीजिए कि किसी मंत्री ने सरकारी खजाने से पैसा निकाल के और उस पैसे से जो है दो पांच सौ करोड़ का अपने लिए कुछ खर्चा कर दिया, बाद में सीएजी ने पकड़ लिया, सीएजी ने उस मंत्री को बाद में जेल भिजवा दिया, क्या उससे हमारा पैसा वापस आ जाएगा? बताइए, क्या वो 200-500 करोड़ रुपए वापस आ जाएगा? वो नहीं आएगा, वो गया। तो ये एक प्रकार से खर्च करने के बाद में, इस संबंध में भारत के सीएजी की भूमिका ब्रिटेन के सीएजी की भूमिका से अलग है। ब्रिटेन में जानते हैं क्या है? ब्रिटेन में सीएजी पूरा काम करता है, नियंत्रक का काम भी करता है, महालेखा परीक्षक का काम भी करता है। वो पैसे निकालने के पहले भी नियंत्रण रखता है और निकालने के बाद ऑडिट भी करता है। बिना सीएजी की परमिशन के ब्रिटेन में पैसा नहीं निकाला जा सकता। तो हमारा नियंत्रक महालेखा परीक्षक सिर्फ नियंत्रक नहीं, वो सिर्फ महालेखा परीक्षक, नियंत्रक नहीं है। नाम तो पूरा है इसका पर काम आधा है। सार्वजनिक निगमों की लेखा परीक्षाओं में भी इसकी भूमिका सीमित है। अब मैं आपको बता दूं, क्या आपको लगता है कि सारी सरकारी कंपनियों का ऑडिट सीएजी करता है? तो मैं आपको बता दूं, तीन कैटेगरी में बांट सकते हो। जितनी भी सरकारी कंपनियां हैं ना, उनको आप तीन कैटेगरी में बांट सकते हो। और वो तीन कैटेगरी कौन-कौन सी है? पहला, कुछ सरकार की कंपनियां ऐसी है जिनका ऑडिट पूरी तरह से सीएजी करता है, मतलब इनका ऑडिट करने का काम सीएजी को दे रखा है, इनका हर एक पैसे का हिसाब सीएजी चेक करता है। कुछ कंपनियां ऐसी होती है जैसे दामोदर घाटी निगम, जैसे ओएनजीसी का नाम सुना है आपने, oil and natural gas corporation, एक महारत्न कंपनी है, है ना, एक महारत्न कंपनी है ONGC, Air India, Indian Airlines Corporation जैसी कई कंपनियां हैं। इन कंपनियों का जो ऑडिट है वो सीएजी खुद ही करता है, ठीक है। कुछ कंपनियां ऐसी हैं जिनका ऑडिट सीएजी नहीं करता है, कोई प्राइवेट ऑडिट होता है। इनका क्या होता है? इनका प्राइवेट ऑडिट होता है, लेकिन उनकी नियुक्ति सीएजी की सलाह पर की जाती है। समझ गए? दूसरे तरह की सरकारी कंपनियां वो हैं जिनका ऑडिट कोई प्राइवेट ऑडिटर करता है, सीएजी नहीं करता, लेकिन उनकी नियुक्ति सीएजी की सलाह पर होती है। मतलब केंद्र सरकार सीएजी की सलाह पर उनकी नियुक्ति करेगी, बस सीएजी का रोल उनके नियुक्ति तक है, अपॉइंटमेंट तक है। इसमें आप देखोगे केंद्रीय भंडारण निगम, औद्योगिक वित्त निगम का नाम सुना होगा आपने, ये कंपनियां ऐसी हैं। फिर कुछ कंपनियां तो ऐसी हैं जिनके ऑडिट में सीएजी का कोई लेना देना नहीं, मतलब वो है सरकारी, समझ रहे हो मेरी बात, सरकारी कंपनियां हैं लेकिन सीएजी का उसमें कोई रोल नहीं, जैसे LIC, LIC life insurance corporation, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, भारतीय जीवन बीमा निगम, reserve bank of India RBI, State Bank of India SBI, Food Corporation of India FCI. कुछ सरकारी कंपनियां ऐसी है, और ये आप मान सकते हो कि भारत में सीएजी की थोड़ी सीमाएं हैं, कमियां हैं, क्योंकि इन कंपनियों का ऑडिट भी सीएजी के द्वारा होना चाहिए था। आप मानते हो ना, ये बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं। एलआईसी भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी, आरबीआई जो भारत का केंद्रीय बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इनके ऑडिट में सीएजी का कोई रोल नहीं है। ना तो सीएजी इनका ऑडिट करता है, इनका ऑडिट प्राइवेट ऑडिटर करते हैं, सरकार सीएजी से नहीं करवाती, और न ही सीएजी कोई सलाह देता है इस मामले में। अब होना तो ये चाहिए कि ऐसी बड़ी-बड़ी मछलियों का ऑडिट भी सीएजी के द्वारा होना चाहिए, पर यहां पर सीएजी की कोई भूमिका नहीं है। समझ गए? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? भाई लाइक करना ना भूलें। देखो session अगर अच्छा लगे तो आपको मैं इतनी मेहनत से एक एक बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं, तो आपसे इतनी उम्मीद जरूर करता हूं कि आप लोग session को लाइक जरूर कर रहे होंगे। नहीं किया हो तो कर देना यार, ठीक है। तो सीएजी की भूमिका में आप ये देख सकते हो कि कुछ कमियां हैं। अब यहां आते हैं आखिर में आलोचना। आलोचना भी आपको बता दूं जाते जाते, आलोचना ये कि एक महोदय है, एक बड़े पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के विद्वान है जो अमेरिकी थे, इनका नाम है Paul H Appleby. Paul H Appleby ने भारत में सीएजी की बहुत आलोचना की। जिस संस्था को हम इतना अभी तक बड़ा मान रहे हैं, महत्वपूर्ण मान रहे हैं, लोक वित्त का संरक्षक बोल दिया, पॉल एच एपीलबी के हिसाब से इसको खत्म कर देना चाहिए क्योंकि इनको इसमें बड़ी कमियां दिखाई देती है। क्या है ये भी बता देता हूं। पॉल एच एपीलबी ने भारत में सीएजी की भूमिका की कड़ी आलोचना की, और जब भी आप सीएजी पर लिखे तो पॉल एच एपीलबी की आलोचनाएं जरूर लिखें। मेरी बात समझ गए? ये तो पॉल एच एपीलबाई लिखा हुआ है, एपीलबाई नहीं, वो एपीलबी है। और वो अमेरिका के एक बहुत बड़े लोक प्रशासक के ज्ञाता रहे, जानकार रहे, सिद्धांतवादी रहे, ठीक है, अमेरिकन थियरिस्ट रहे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के। उसके कार्य के महत्व पर भी इन्होंने प्रश्न चिन्ह लगाया कि आपने सीएजी को बहुत बड़ा चढ़ा के बहुत ज्यादा महत्व दे रखा है। तो इनका ये मानना है कि सीएजी को ऑडिट से खत्म कर देना चाहिए, मतलब ऑडिट वाला मामला खत्म हो जाना चाहिए।
इन महाशय का ये मामला है, मानना है कि सीएजी जैसी संस्था होनी नहीं चाहिए। अब मुझे नहीं पता कि इनका क्या व्यक्तिगत उससे जो है दिक्कत था, पर इनके तर्क देखिए। इनका ये मानना है कि सीएजी का कार्य औपनिवेशिक शासन की विरासत है। मतलब इनका ये मानना है कि ये अंग्रेजों के काल से, क्योंकि सबसे पहले अंग्रेजों के काल से चला आ रहा है, तो इनका ये मानना है कि ये औपनिवेशिक विरासत है, ये अंग्रेजों की याद दिलाती है, तो ये होना ही नहीं चाहिए। समझ रहे हो? ये इसे अंग्रेजों की विरासत मानते हैं, इसलिए ये कहते हैं कि ये खत्म होना चाहिए। दूसरा, इनका ये कहना है कि सीएजी की वजह से निर्णय लेने और काम करने की इच्छा ही खत्म हो जाती है। कुछ हद तक ये सही भी है, क्योंकि कई बार ईमानदार व्यक्ति भी डरता है कि कहीं उसके ऊपर बेईमानी का दाग ना लग जाए। अगर मान लीजिए कि मैंने कोई पैसा खर्चा किया, मैं कोई गलत नीयत से नहीं कर रहा हूं, मैंने सही तरीके से खर्चा किया, पर सीएजी को लगा कि नहीं आपने गड़बड़ की, तो मैं फंस सकता हूं। समझ रहे हैं? ये मानना है एपी लबी साहब का कि इनकी वजह से सरकारी विभागों में लोग पैसा खर्च करने से डरते हैं, क्योंकि अगर वो पैसा खर्च करेंगे, कल से सीएजी ने कहा कि यहाँ पर तो जरूरत ही नहीं थी करने की, तो वो बिना मतलब के जो है परेशान हो सकते हैं। तो ये कहते हैं कि सीएजी की वजह से सरकार के विभागों में काम करने की इच्छा खत्म हो रही है और सीएजी एक दमनात्मक रवैया अपनाता है। जैसे अगर आप मान लीजिए कि बहुत अच्छा खाना बनाते हैं, नॉर्मली आप अच्छा खाना बनाते हैं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसे आपकी कनपटी पर बंदूक रख के, गन रख के आपसे कहे कि खाना बनाओ और अच्छा बनना चाहिए, अगर खाने में कुछ भी कमी हुई, नमक की भी थोड़ी सी कमी हुई, तो आपको आपका भेजा उड़ा दिया जाएगा, आपको गोली मार दी जाएगी। तो अब आपका खाना अच्छा बनता होगा तो नहीं बनेगा, क्योंकि अब आप पूरे समय उसकी गन पर ध्यान रखो, आपको डर लगेगा। तो सीएजी की वजह से ये मानते हैं एपी लबी साहब कि कई सारे विभाग सरकार के काम करने से डरने लगे हैं। फिर इनका यह भी मानना है कि सीएजी के कार्यों को सरकार या संसद अभी तक परिभाषित नहीं कर पाई है। Exactly exactly. फिर इनका यह भी मानना है कि सीएजी का काम बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ ऑडिट करता है। सीएजी प्रशासन के बारे में क्या जानता है ये बताइए। समझ गए आप? ये तो आप भी मानेंगे, मुझे भी पता है कि सीएजी को प्रशासन का नॉलेज वैसा जरूरी नहीं है, वो तो ऑडिट कर रहा है ना, वो तो सिर्फ ये देख रहा है कि पैसा कहाँ कितना खर्चा हुआ है, किन परिस्थितियों में हुआ है, ये उसे नहीं पता। कई बार परिस्थितियों के अकॉर्डिंग निर्णय लेने पड़ते हैं। तो इनका ये कहना है कि सीएजी एक लेखा परीक्षक होता है और उसको प्रशासन के बारे में कोई बहुत जानकारी नहीं होती है, इसलिए इसका काम कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये हो गई सीएजी की आलोचना। आपको मैंने पूरा के पूरा सीएजी से जुड़ा हुआ मामला बता दिया। भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक का पद क्या है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक क्या करते हैं और नियंत्रक महालेखा परीक्षक की भूमिका क्या है, एक एक चीज एक एक चीज क्लियर हो गई है। अगले session में फिर मिलेंगे, अगले संवैधानिक आयोग के बारे में बात करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको ये session न सिर्फ अच्छा लगा होगा बल्कि समझ में भी आया होगा, एक एक चीज अच्छे से क्लियर हो गई होगी। आज के बाद आपको कोई परेशानी सीएजी के चैप्टर में नहीं होगी। और अगर session अच्छा लगे तो जाते जाते इसको लाइक करना ना भूलें, इसको शेयर कीजिएगा, प्लीज शेयर कीजिए, कमेंट में फीडबैक दीजिएगा। और आप रात को 10 बजे वाली हमारी ज्योग्राफी की अनअकैडमी की एप्लीकेशन पर होने वाली फ्री स्पेशल क्लास को जरूर ज्वाइन करें। उसमें मैं आपको फाउंडेशन से एकदम बेसिक से ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं, और वो भी कक्षा 6 से 12 तक की सारी एनसीईआरटी होगी। अभी हम सेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी पर हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं आज रात से ही 10 बजे से। टाइम को नोट कर लीजिए। और अगर आपको Subscription लेना है तो आप मेरा रेफरल कोड यूज करिएगा C K L I V E, C K live referral code use करिए और इस नंबर पर कॉल करिए। जैसे ही आप इस नंबर पर कॉल करेंगे आपको पूरी हेल्प की जाएगी, आपके Subscription से जुड़ी हुई पूरा असिस्ट किया जाएगा। ठीक है, तो फिर मिलेंगे अगले session में, तब तक के लिए thank you very much, thanks for watching, take care, bye, जय हिंद, लेट्स क्रैक इट।